Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains, the only channel where you get 100% free and quality education without any paid subscription. This is Saloni Pandey, your psychology educator, और आज के हमारे इस लेक्चर में स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करने जा रहे हैं paper number 6 of your class 12th psychology Magnet Brain sample paper solution for your board examinations. So so, जैसे कि आप सभी जानते हैं बहुत जल्द आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस कंडक्ट होने वाले हैं, तो इसी के लिए आपकी प्रैक्टिस को एज प्रोवाइड करने Magnet Brains लेकर आया है सैंपल क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशंस। इसी में अब तक 5 पेपर्स को हमने सॉल्व कर लिया है। हमने देखा क्या सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और उसको पूरा सीबीएसई के पैटर्न में रख के फिर जो है हमने सॉल्व करना स्टार्ट किया। वैसे ही अब हम करेंगे पेपर नंबर 6 को solve, and I hope so कि अब तक आपको ये सारी चीजें क्लियर हैं कि एग्जाम का पैटर्न आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, सिलेबस में क्या सारी चीजें आ रही हैं, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, कितने कितने मार्क्स के चैप्टर्स हैं, कैसे उन क्वेश्चंस का आंसर हमको लिखना है, वर्ड लिमिट को हमको ध्यान में रखना है, वर्ड लिमिट के साथ साथ में मार्किंग स्कीम को भी हमको ध्यान में रखना है और ऐसे ही क्वेश्चंस को आंसर करना है। तभी हम 3 आवर्स के अंदर हमारा पूरा जो पेपर होगा, जो हमारा एग्जाम होगा ना, बोर्ड एग्जाम, उसको हम सॉल्व कर पाएंगे। क्लियर? आई होप सो ये सारी चीजें अब तक आप समझ गए होंगे, क्योंकि 5 पेपर्स हम सॉल्व कर चुके हैं। अगर अब तक नहीं किए हैं तो आप क्या कर रहे हो, फटाफट जाओ सारे पेपर्स को सॉल्व करो और एक जो है मतलब कंसिस्टेंसी बनाए रखो, प्रैक्टिस करते रहो, रिवीजन करते रहो, आपके बोर्ड एग्जाम्स में आपको ये चीजें हेल्प आउट करेंगी। तो स्टार्ट करते हैं paper number 6। But before starting let me tell you one of the very important thing कि जैसे कि आप सभी जानते हैं Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेके क्लास 12th तक के सभी लेक्चर्स मिलते हैं। अब Magnet Brains आपके लिए बुक्स एंड ई बुक्स भी लेकर आया है। जी हाँ, किंडरगार्टन से लेके क्लास 12th तक के Magnet Brains books and e books हम अवेलेबल आपके लिए करवा रहे हैं, जो कि अपने कंटेंट में बहुत ही रिच है, बहुत ही हाई क्वालिटी कंटेंट आपको यहाँ पर मिलेगा। ये बुक्स कुछ कैटेगरीज में डिवाइडेड हैं, जैसे NCERT solution, sample paper question और, अ, PYQs, MCQ etcetera etcetera. तो अगर आपको भी ये बुक्स चाहिए हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक फॉर्म फिल करना है और हमारी टीम आपसे कांटेक्ट कर लेगी। Again very simple process. I hope so ये सारी चीजें क्लियर हैं। So let's start with our sample question paper solution, paper number 6। Okay, uh, जो जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं, I hope so that is very much clear to you कि जो पेपर है हमारा वो 3 आवर्स का होने वाला है। ओके, पेपर होगा हमारा 3 आवर्स का फॉर टोटल 70 मार्क्स। सेक्शंस कितने हैं? Total we have 6 sections, A B C D E F. Okay, section A में 18 MCQ for 18 marks. Section B में टोटल 5 वेरी शॉर्ट आंसर्स आपको मिलेंगे फॉर 30 वर्ड लिमिट। आपको इसको आंसर करने पे 2 मार्क्स ईच मिलेगा। सेक्शन सी में 4 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं for 3 marks, this is for 2 marks each, this is for 3 marks each.
Section D, 4 long answers for 4 marks each and 120 word limit. Section E, you have only one question और ये लॉन्ग आंसर टाइप 2 होने वाला है, 6 मार्क्स। ओके, एंड यहाँ पर आपको क्वेश्चन को आंसर करना है कितने वर्ड्स में? यस, 200 वर्ड्स में। सेक्शन एफ आपका पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस है, जहाँ पर आपको टोटल 4 क्वेश्चंस मिलेंगे for 2 marks each and 30 word limit. यहाँ पर आपको पैसेज को पढ़ना है और उसके बेसिस पे क्वेश्चन को आंसर करना है। I hope so ये पैटर्न आपको बहुत अच्छे से क्लियर है। अगर नहीं है तो अभी भी इसको अच्छे से पढ़ो, अच्छे से इस पैटर्न को पूरा जो है ध्यान रखो, क्योंकि ये बहुत हेल्पफुल होगा आपके एग्जाम्स में। क्लियर? सो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा सेक्शन ए, जहां पर टोटल 18 एमसीक्यूज हैं। तो क्वेश्चन एंड 4 ऑप्शंस और साथ साथ में आप भी मुझे आंसर्स बताएंगे कमेंट सेक्शन में। Okay, let's start with question number 1। Dash is a subjective experience that uses imagery और इमेजिनेशन। क्या ऐसी चीज है जो कि एक सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है, ठीक है, कैसे एक्सपीरियंस है? सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है, इसमें इमेजिनेशंस या इमेजेस को यूज किया जाता है। Clear? Options biofeedback, art therapy, creative visualisation और मेडिटेशन। क्या ऐसी चीज है जिसमें इमेजेस या इमेजिनरी को, इमेजिनेशंस को यूज किया जाता है, ठीक है, और यहाँ पर जो एक्सपीरियंसेस होंगे वो सब्जेक्टिव होंगे। And the options are these 4। So आपको मुझे बताना है करेक्ट आंसर क्या होगा। Option yes, C, that is creative visualisation. क्योंकि जब भी आप कुछ क्रिएटिव विजुअलाइज कर रहे होते हो, देखो क्रिएटिव का मतलब आप जानते हो, है ना, और साथ ही साथ में विजुअलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि आप उस एक चीज को, अ, देख पा रहे हो अपनी क्रिएटिविटी में, अपने उस एक आर्ट फॉर्म में। क्लियर? तो ये सब्जेक्टिव एक्सपीरियंसेस होते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अ, मैंने मेरे जो घर तक जाने का पूरा रोड है उसको अपने माइंड में, अ, मतलब पूरा विजुअलाइज करके रखा हुआ है। सेम पाथ में भी मेरी मदर ने विजुअलाइज किया होगा, बट उनका विजुअलाइजेशन मेरे विजुअलाइजेशन से डिफरेंट हो सकता है। क्यों? क्योंकि ये सब्जेक्टिव एक्सपीरियंसेस होते हैं, हर एक पर्सन के अपने अलग होते हैं। क्लियर? ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, but you must know the answer. Okay, question number 2, Hippocrates, Socrates and Plato developed which approach? Hippocrates, Socrates और प्लेटो ने एक अप्रोच डेवलप किया था, आपको बताना है वो अप्रोच कौन सा है। Okay, options organismic approach, type A approach, psychological approach या ऑर्गेनिक अप्रोच। सोचो सोचो सोचो, कंफ्यूज मत हो, जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शन पढ़ा हुआ है ना आपने? Yes, option A, that is organismic approach. मुझे पता है आप लोग कंफ्यूज हो रहे थे थोड़ा ए और डी के बीच में, या फिर याद नहीं आ पा रहा था, but the correct answer here is option A, that is organismic approach.
अब जैसे कि मैं हर बार बोलती हूँ आपको, एक बार वापस से ये चीज़ बता दे रही हूँ कि अगर किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं पता था, मतलब यहाँ पर हम इतने सारे एमसीक्यूज करेंगे, मान लो कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिसका आंसर आपको नहीं पता था या आप जो है याद नहीं कर पा रहे थे, पढ़ा तो था पर याद नहीं आ रहा है, वेरी सिंपल प्रोसेस, जस्ट अपनी नोटबुक लो, उसमें बिल्कुल जहां पर आपका पूरा कोर्स वोर्स कंप्लीट हो गया, अगर पेजेस रह गए हैं तो वो वहां पर, या फिर अलग से जो आपके पेजेस आते हैं, डायरी जो भी आपके पास में है, ठीक है, अच्छी वाली, ऐसा नहीं कि जो कि आप रफ के लिए यूज करते हो, उसको आप लो और जस्ट वहां पर आपको क्या करना है, आपको लिखना है साइकोलॉजी नोट्स, हेडिंग रहेगी आपकी साइकोलॉजी नोट्स। और जैसे मान लो ये क्वेश्चन ही मैंने आपसे पूछा और आपको इसका आंसर नहीं पता था, तो आपने वहां पे एक पॉइंट बनाया और आपने लिखा ऑर्गेनिज्मिक अप्रोच, ठीक है, आपने क्या लिखा, organismic approach. Now this was given by whom, so Hippocrates, Socrates, Plato, आपने ये यहाँ पे नाम लिख लिए। अब इससे क्या होगा, जैसे आपके ये पूरे नोट्स बन गए, तो जब भी एग्जाम टाइम है जस्ट उठाओ इसको, एक बार रीड कर लो, सारा कुछ याद रह जाएगा। लिखने से आपको आधी चीज वैसे ही याद रह जाती है, और जब आप इसको लिख के रिवाइज कर लोगे तो एक बार और सारा कुछ अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, question number 3। Arya did not get admission in the college of her choice. Arya को जिस कॉलेज में एडमिशन चाहिए था उस कॉलेज में उसको एडमिशन नहीं मिला। She told her friends that she never really wanted to go there. तो ऐसे में वो अपनी दोस्तों से ये बोलने लग जाती है कि अरे मैं तो जाना ही नहीं चाहती थी उस कॉलेज में, वैसे भी मेरा कोई मन नहीं था वहां पे जाने का, ठीक है। She is using a defence mechanism. अब वो एक तरीके का डिफेंस मैकेनिज्म यूज कर रही है, वो डिफेंस मैकेनिज्म क्या है या कौन सा यूज कर रही है ये आपको बताना है। Options, rationalisation, reaction formation, denial या रिप्रेशन। किस तरह का डिफेंस मैकेनिज्म यहाँ पर आर्या यूज कर रही है? Correct answer will be option, जल्दी, yes, option A, that is rationalisation. यहां पर किसी तरीके का डिनायल या सॉरी डिनायल नहीं, डिफेंस मैकेनिज्म यूज हो रहा है। So the answer is option A, that is rationalisation. Now one of the very important questions, schizophrenia is linked with the excessive activity of the neurotransmitter called. Schizophrenia जो है वो एक न्यूरोट्रांसमीटर की एक्सेसिव एक्टिविटी के साथ में लिंक्ड होता है। वो किस, मतलब किससे लिंक्ड होता है, वो कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर या उसको क्या बोलते हैं? Okay, options, serotonin, dopamine, adrenaline, gamma amino butyric acid, that is G A A. Clear? Serotonin, dopamine, adrenaline, G A A. क्या होगा करेक्ट आंसर? ऑप्शन जल्दी बताओ। सिजोफ्रेनिया लिंक्ड है एक्सेसिव एक्टिविटी ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर, जिसको क्या बोला जाता है? Correct answer will be yes, option B, that is dopamine. ठीक है, ये क्वेश्चन एक बार पहले भी मैंने आपसे पूछा है, I hope so.
अगर आप सभी पेपर्स को फॉलो कर रहे हैं तो आप यहाँ पर सभी क्वेश्चंस को आंसर कर पाएंगे, अदरवाइज आपको दिक्कत आएगी। और मतलब मैं आपसे ये चीज़ कहूँगी कि अगर आप यहाँ पर इन पेपर्स को सॉल्व कर पाते हो, that means आप सोचो कि जब आप अपने एग्जाम हॉल में होगे तब आप कितने अच्छे से अपने बोर्ड एग्जाम को आंसर कर पाओगे। अगर दिक्कतें आ रही हैं तो you have time, अभी भी आप जो है पढ़ाई अच्छे से कर सकते हो। Clear? Okay, question number 5, according to the Trigun theory of personality, हमने त्रिगुण थ्योरी ऑफ पर्सनालिटी पढ़ी हुई है। अब इसी से क्वेश्चन आया है कि according to Trigun theory of personality which गुण कैरेक्टराइजेस लेजीनेस, एंगर, एरोगेंस, डिप्रेशन या हेल्पलेसनेस। त्रिगुण थ्योरी में से वो कौन सा गुण है जो बताता है लेजीनेस, एंगर, एरोगेंस, डिप्रेशन या हेल्पलेसनेस को? Okay, and the options are तमस गुण, राजस गुण, सत्व गुण या कफ गुण। क्या होगा करेक्ट आंसर? आपको पता होना चाहिए ये तो, मतलब आप लोग थोड़ा सा रिलेट कर सकते हो ना वर्ड्स के मीनिंग के साथ में। Correct answer is yes, option A, that is tamas. Tamas is characterized by this laziness, arrogance, anger etcetera. Okay okay, let's move on to question number 6। Often stereotypes consist of dash characteristics about the target group. जो स्टीरियोटाइप्स होते हैं ना, उनमें भी टारगेट ग्रुप को लेके <coughs> डैश टाइप ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। वो कौन से डैश टाइप ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स या वो कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है, ये आपको बताना है। ऑप्शंस नेगेटिव, अनडिजायरेबल, डिजायरेबल या both A and B, that is negative and undesirable. क्या होगा करेक्ट आंसर बताओ। Often stereotypes consist of dash characteristics about the target group. Target group को लेके किस तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स कैरी करते हैं stereotypes. Correct answer will be option, जल्दी बताओ, जल्दी से आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। ऐसा नहीं कि बस मैं पढ़ा रही हूँ, मैं ही आपको सारे आंसर्स बता रही हूँ, आपका कोई वो है ही नहीं पार्टिसिपेशन, ऐसा थोड़ी ना होना चाहिए। आपको मुझे कमेंट सेक्शंस में आंसर बताने हैं। जैसे मान लो सिक्स्थ का आंसर बता रहे हो, मान लो अब इसमें आंसर कोई सा भी है, ए बी सी डी जो भी आपको लगता है, तो आप मुझे बताओगे इट्स सिक्स डी और इट्स सिक्स ए, ऐसे करके आपको मुझे आंसर करना है, ठीक है। तो मुझे भी तो पता चले कि कितना पढ़ाई आप लोग कर रहे हो, नहीं तो मैं बस इतनी मेहनत आपके लिए कर रही हूँ, इतने पेपर्स बना रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ और आप लोग बस अभी चिल कर रहे हो कि हाँ अभी तो बहुत टाइम आराम से पढ़ लेंगे। ऐसा मत करना, ठीक है, अच्छे से पढ़ाई करो और जल्दी से मुझे इसका आंसर बताओ। Correct answer is option B, that is undesirable, ठीक है। देखो स्टीरियोटाइप्स जो होते हैं उसमें भी कुछ अनडिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं टारगेट ग्रुप को लेके। Clear? Let's move on. Question number 7, hardiness consist of 3 C's named challenge, dash and dash. Hardiness के अंदर 3 सी होते हैं या 3 सी की बात की जाती है, उनमें से एक सी तो होता है चैलेंज, बाकी के दो क्या होते हैं वो आपको बताना है। ओके, ऑप्शन सुनो, क्रिएटिविटी, कमिटमेंट, Commitment, control, control creativity या क्रिएटिविटी कैपेबल। ठीक है, ऑप्शन सुन लिए। अब आप मुझे बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा। हार्डीनेस के अंदर थ्री सी होते हैं, एक तो होता है चैलेंज, बाकी दो कौन कौन से होते हैं? Correct answer here is option B, that is commitment and control. तो इसको आपको किस तरीके से नोट करना है मैं आपको बता दूं। Just you have to draw triangle. Triangle के कितने साइड्स होते हैं बताओ? थ्री साइड्स होते हैं, बिल्कुल सही। So you have to write here hardiness, okay, hardiness, and just write 3C in bracket, मतलब, and then challenge, commitment and control. बस इतना सही तो ड्रॉ करना है, और तो कोई करना ही नहीं है कोई चीज, ठीक है। देखो मैं आपको बार-बार क्यों बोलती हूँ कि आप ड्रॉ किया करो या आप जो है फ्लो चार्ट्स बनाया करो या आप किसी चीज को नोट डाउन किया करो, क्या कारण है बताओ। मैं ऐसा तो है नहीं कि मैं आपकी कॉपी भरवाना चाहती हूँ, ना ही मुझे जो है उसका कोई बेनिफिट होने वाला है, बट बेनिफिट आपको होगा। आप ये चीज़ बाद में रियलाइज कर पाओगे कि जो आपने लिखा हुआ है वो आपको ज़्यादा जल्दी याद होता है, ठीक है। जो चीज़ आप लिख रहे हो वो आपको ज़्यादा जल्दी याद हो जाती है। फिर जब आप उसको रिवाइज करते हो तो वो आपको और ज़्यादा अच्छे से आपकी मेमोरी में रह जाती है। अगर आपने पढ़ लिया, जैसे मान लो आपको ये एक चीज़ पढ़ रहे थे, ठीक है, अब आपने नेक्स्ट पेज पे आए दूसरी चीज़ पढ़ने लगे, तो बहुत हौच-पौच हो जाता है, याद नहीं रहती चीज़ें। लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी लिख लिया ना तो ऐसे करके 10-10 20-20% याद होता चला जाता है। ये प्रैक्टिकल चीज़ है, साइकोलॉजिकल भी है, आप चाहो इसको करके देखो। मतलब अभी तक, अ, मैं तो बिल्कुल, अ, एश्योरिटी के साथ में बोल सकती हूँ, इवन गारंटी के साथ में बोल सकती हूँ कि जितने भी स्टूडेंट्स ने अब तक मेरी ये बात मान के ये काम करना स्टार्ट किया होगा, उन्हें डिफरेंस दिखाई दिया होगा कि जो चीज़ उन्हें शायद पहले याद नहीं होती थी, अब अगर आप उसको लिख के रखते हो और फिर बाद में रिवाइज करते हो आपको बहुत अच्छे से याद रहेगा। मतलब पूरा याद ना रहे बट एटलीस्ट उसका 50% पार्ट आपको याद रहता है। अगर आप उसको बार-बार रिवाइज करते हो तो वो 100% आपको याद हो जाता है। क्लियर? तो ये चीजें करना इसीलिए जरूरी होती हैं। Okay, let's move on to next question, that is question number 8। Johann Weyer emphasized psychological conflicts and dash as causes of psychological disorders. Johann Weyer psychological disorders के बारे में बात करते हैं। दो कॉजेज बताते हैं साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स के। पहला साइकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट्स, दूसरा क्या है वो आप बताओगे, ठीक है। आप बोलोगे जोहान वेयर ने बताया था, हम क्यों बताए, लेकिन आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। देखो ऑप्शन सुनो, frustration, disturbed interpersonal relationship, disturbed intrapersonal relation और conflicts. What will be the correct answer here? बताओ। जोहान वेयर ने साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स के कॉजेज बताए हैं, एक है उनमें से साइकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट, दूसरा क्या होगा? Correct answer is option B, that is disturbed interpersonal relationship.
क्लियर? कोई दिक्कत तो नहीं है? देखो अगर आपको आते हैं आंसर तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आते हैं तो आपको लिखना है। ऐसा नहीं जो आता है वो भी लिख ले, मतलब लिख लो तो अच्छी बात है, कोई उसमें गलत नहीं है, बट हार्ड वर्क से बेटर है स्मार्ट वर्क करना, है ना। तो जो चीज़ें याद हैं उन्हें और अच्छे से मेमोराइज करके याद रखने की कोशिश करो, जो नहीं याद है उसको लिख के फिर रिवाइज करने की कोशिश करो, ठीक है। Question number 9, when the majority group places the blame on a minority group, it is referred to as. जब कोई मेजॉरिटी ग्रुप किसी माइनॉरिटी ग्रुप के ऊपर कोई ब्लेम लगाती है उसे क्या बोलते हैं? Okay, options: prejudice, negative attitude, stereotype या स्केपगोटिंग। ठीक है, क्वेश्चन आगे समझ में। देखो क्वेश्चन का इंटरप्रिटेशन भी यहाँ पर मैंने कर दिया। ये माइनॉर, ये मेजॉरिटी ग्रुप है, ये माइनॉरिटी ग्रुप है, ये मेजॉरिटी ग्रुप माइनॉरिटी ग्रुप के ऊपर ब्लेम्स लगा रहा है, इसे क्या बोलेंगे? ऑप्शंस हैं आपके सामने, प्रेजुडाइज बोलेंगे, नेगेटिव एटीट्यूड बोलेंगे, स्टीरियोटाइप बोलेंगे या स्केपगोटिंग बोलेंगे, क्या कहेंगे बताओ? Correct answer will be here option D, that is scapegoating. इसे क्या बोला जाता है? स्केपगोटिंग बोला जाता है। ठीक है, चलो आगे आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 10। Long and Mehta have prepared a handbook listing out dash test of intelligence in India available in various languages. Long and Mehta जो है वो एक हैंडबुक प्रिपेयर करते हैं इंटेलिजेंस टेस्ट को लेके, जिसके अंदर कितने टेस्ट होते हैं, ठीक है, वो आपको बताना है। ठीक है, मतलब ये टेस्ट इंडियन, अ, मतलब इंडिया में अवेलेबल है डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में, तो कितने टेस्ट हैं इसके अंदर, ठीक है, listing out dash test of intelligence. Options 100 test, 101 test, 102 test या 103 टेस्ट। इससे सिंपल क्वेश्चन तो हो गई नहीं, जल्दी बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा। Option, option D, that is 103 test. तो छोटी छोटी बेसिक चीजें हैं, फैक्ट हैं, आपको फैक्ट्स याद रखने पड़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 11 आपके favourite assertion reason based questions हैं। देखो अब एक बार वापस से वही वाली चीज रिपीट कर देती हूँ कि असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चंस में हमेशा जो ऑप्शंस होंगे वो सेम ही रहेंगे, बस जो चेंजेस होंगे वो होंगे स्टेटमेंट्स में। आपको ये दोनों स्टेटमेंट रीड करना है और आपको देखना है कि क्या ये दोनों ट्रू हैं या इनमें से कोई भी फॉल्स है। अगर इनमें से कोई भी फॉल्स है, मुझे रट गया इसलिए मैं हंस रही हूँ, ठीक है। <laughs> देखो अगर इनमें से कोई भी स्टेटमेंट फॉल्स है तो आपका आंसर होगा ऑप्शन क्या, यस, ऑप्शन सी या डी में से कोई एक। अगर ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं तो आपका आंसर होगा ए या बी में से कोई एक, जहां पर आपको ये देखना है कि क्या इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप है या नहीं है।
क्लियर? सो ये होते हैं असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चंस। आपको जस्ट स्टेटमेंट्स के ऊपर फोकस करना है, ऐसा नहीं कि स्टेटमेंट पढ़ लिया और हाँ बस ऑप्शन पे आ गए और सारे ऑप्शंस देखे सब तो सेम ही है। क्लियर? तो आपको यहाँ पर अच्छे से फोकस करना है। ओके, चलो देखो, देखते हैं असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन। सबसे पहले एक assertion, teams are special kind of groups. जो टीम्स होती हैं वो एक स्पेशल तरह के ही ग्रुप्स होते हैं। Reason, members of teams often have complementary skills and are committed to a common goal or purpose. मतलब वो ये बोल रहे हैं कि जो ग्रुप, मतलब पहला स्टेटमेंट ये बोल रहा है कि जो ग्रुप्स होते हैं, ठीक है, स्पेशल काइंड ऑफ ग्रुप्स में हम टीम्स को रखते हैं क्योंकि जो वो टीम के मेंबर्स होते हैं उनके अंदर कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स होती हैं जो एक दूसरे के साथ में आ, मतलब कॉम्प्लीमेंट्री हो, एक जैसी हो कहीं ना कहीं, और ये एक कॉमन गोल या पर्पस के लिए काम कर रहे होते हैं। ठीक है, तो ये दोनों स्टेटमेंट है, मैंने असर्शन भी रीड कर दिया, मैंने रीजन भी रीड कर दिया। आप मुझे बताओ कि क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही है? सबसे पहली चीज तो चलो थोड़ी मैं हेल्प कर देती हूँ। पहले बताओ, पहले आप अपने आप से सोचो कि क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट सही है। चलो अब मैंने आपको ये थोड़ा सा हिंट तो दे दिया। अब आप मुझे ये बताओ कि क्या रीजन असर्शन को अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहा है? जो रीजन बोल रहा है क्या वो असर्शन के बारे में सही है? ठीक है, मतलब करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं है? Correct answer here is option A, that is both are true and reason is the correct explanation of A. क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि teams special kind of groups होते हैं और जो टीम मेंबर्स होते हैं उनके अंदर कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स भी होती हैं। जैसे कि एग्जांपल लूं मैं क्रिकेट टीम, ठीक है, तो क्रिकेट टीम के जितने भी मेंबर्स होंगे सबके अंदर कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स होंगी और सबका एक ही गोल है अपने क्रिकेट मैच में हर बार जीतना। ठीक है, मतलब उनको जो है मतलब किस तरीके से क्या सारे ट्रेड्स यूज करने हैं, etcetera etcetera. Okay, so both the statement are correct and reason is the correct explanation of assertion. I hope so इसमें भी कोई डाउट नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, question number 12। Ria is constantly scanning the environment for dangers and this is accompanied by extreme motor tension. She is experiencing dash. रिया जो है वो कॉन्स्टेंटली अपने एनवायरनमेंट को स्कैन करती रहती है, मतलब हमेशा एनवायरनमेंट में इधर उधर देखती रहती है, बहुत डरी सहमी सी रहती है, हमेशा उसको किसी ना किसी चीज़ का डर रहता है। ठीक है, और ये जो है एक्सट्रीम मोटर टेंशन जो है इसमें हमको देखने को मिलता है। तो रिया जो है वो कॉन्स्टेंटली स्कैन करिए एनवायरनमेंट को for any kind of danger, और ये जो है एक्सट्रीम मोटर टेंशन के साथ में अकम्पनी हो जाता है। शी इज एक्सपीरियंसिंग, रिया यहाँ पर क्या एक्सपीरियंस कर रही है वो आपको बताना है। And the options are generalised anxiety disorder, panic disorder, delusion of persecution और फोबिया। ठीक है, पूरे टाइम एनवायरनमेंट को स्कैन करिए, किसी तरीके का कोई डेंजर है तो आप बताओ कि यहाँ पर वो क्या एक्सपीरियंस कर रही है इन चारों में से। करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे? Option A, that is generalised anxiety disorder. यहाँ पे इन जनरल उसको हर एक तरफ ऐसा लग रहा है ना, डर डर है, मतलब कोई ना कोई ऐसी चीज है जो कहीं मतलब कुछ तो भी है, ठीक है, तो इसीलिए एक कॉन्स्टेंटली स्कैनिंग द एनवायरनमेंट वाली चीज हमको उसके अंदर देखने को मिल रही है और ये जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर होगा। यहाँ पे किसी तरीके से वो पैनिक नहीं करी है, ना ही उसको ऐसा लग रहा है कि कोई उसके ऊपर कुछ आ, मतलब उसको स्पाई कर रहा है या उसका पीछा कर रहा है, ऐसा भी उसको कुछ नहीं लग रहा है, ना ही उसको किसी तरीके का फोबिया है किसी पर्टिकुलर चीज से, ठीक है। शी इज जस्ट इन मतलब फीलिंग और fearful. Clear? Let's move on further. Question number 13, dash tendency of a person to react to a given situation in a particular way. क्या ऐसी चीज होती है जो कि पर्सन की टेंडेंसी होती है कि वो गिवन सिचुएशन में किसी पर्टिकुलर तरीके से ही रिएक्ट करेगा, मतलब ये सिचुएशन है तो उसका रिएक्शन ऐसा ही होगा, इसे क्या बोलते हैं? टेम्परामेंट, डिस्पोजिशन, पर्सनालिटी या वैल्यूज। क्या होगा करेक्ट आंसर बताओ आप। आ, मतलब किसी पर्टिकुलर सिचुएशन के अंदर आप इसी तरीके से रिएक्ट करने वाले हो। Answer is option B, that is disposition. इसे क्या बोला जाता है? डिस्पोजिशन, ठीक है। Again your favorite assertion reason based question. Assertion says person develop maladaptive behavior due to discrepancy between ideal and real self. जो persons होते हैं वो कहीं ना कहीं एक maladaptive behavior develop करने लग जाते हैं अपने अंदर, मतलब ऐसा behavior जो कि अच्छा नहीं है, क्योंकि उनके रियल और आइडियल सेल्फ के बीच में डिस्क्रिपेंसी आने लग जाती है, ठीक है। Reason, According to humanistic approach, people want to have a sense of ideal and real self and they should be congruent. When they are not, it results in abnormal behavior. Humanistic approach के अकॉर्डिंग लोग हमेशा चाहते हैं कि उनके आइडियल और रियल सेल्फ के बीच में कॉन्ग्रुएंस बना रहे। जब ऐसा नहीं होता है तो फिर वो एबनॉर्मल बिहेव करते हैं। ओके, बोथ दी स्टेटमेंट्स मतलब अंडरस्टूड, समझ में आ गया, ठीक है। अब मैं एक बार ऑप्शंस रीड कर देती हूँ, आप मुझे करेक्ट आंसर बताएंगे। Option A, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. Option B, both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation of assertion. Option C, assertion is true but reason is false. Option D, assertion is false but reason is true. And the correct answer here is option Option D, that is assertion is false and reason is true. अब ऐसा क्यों हुआ? देखो रीजन तो सही बोल रहा है, ह्यूमनिस्टिक अप्रोच के अकॉर्डिंग हम सभी चाहते हैं कि हमारे आइडियल और रियल सेल्फ के बीच में कॉन्ग्रुएंस बना रहे। जब ऐसा नहीं होता है तो हम एबनॉर्मल बिहेव करने लग जाते हैं। Maladaptive behaviour is something related to, uh, मतलब ऐसी चीजें जो कि, uh, एडेप्टेबल ही नहीं है। मतलब फॉर एग्जांपल आप स्मोकिंग करने लग जाओ, आप अल्कोहल लेने लग जाओ, और भी ऐसी चीजें हैं जो आप करने लग जाओ, ठीक है। तो वो आइडियल और रियल सेल्फ में जब डिस्क्रिपेंसी आती है तो इस तरह का नहीं होता, बट हाँ एबनॉर्मल बिहेवियर होता है, इसीलिए बस ये स्टेटमेंट गलत है। Clear? Correct answer is option D, that is assertion is false but reason is true. Clear? Okay, question number 15. Which type of the white blood cells are attacked by the HIV? कौन सा टाइप है white blood cells का, अ, जो कि HIV में अटैक किए जाते हैं, या जब किसी पर्सन को HIV होता है तो उसके white blood cells को किस, मतलब किस तरह के white blood cells को अटैक किया जाता है? Okay, options T cells, B cells, natural killer cells या टी हेल्पर सेल्स। ठीक है, या तो टी सेल्स, या तो बी सेल्स, या तो नेचुरल किलर सेल्स, या तो T helper cells. Correct answer is option, आपको पता है हमने पहले भी ये क्वेश्चन किया हुआ है, yes option D, that is T helper cells. जो टी हेल्पर सेल्स होते हैं वो व्हाइट ब्लड सेल्स की कैटेगरी में आते हैं, जिन्हें जब कोई पर्सन को एचआईवी होता है तो these are attacked. Okay, so which type of white blood cells are attacked by the HIV? T helper cells. Clear? Okay, further question number 16. The process of placed emphasis on providing community care to the recovered mentally ill individual is, uh, एक ऐसा प्रोसेस जहां पर अगर कोई मेंटली इल इंडिविजुअल है जो कि मतलब रिकवर कर रहा है या जिसको रिकवरी की ज़रूरत है, उसको आप कम्युनिटी केयर के लिए जो है मतलब उसके ऊपर एम्फेसाइज करने लग जाओ, या फिर प्रोसेस जहां पर आप एम्फेसिस देते हो या फोकस करते हो कि कम्युनिटी केयर मिले, uh, to the recovered mentally ill individual, जो कि कोई मेंटली इल इंडिविजुअल था पहले, धीरे धीरे उसकी रिकवरी हो रही है, अब आप उसको जो है कम्युनिटी केयर के लिए रखना चाहते हो, इस तरह की चीज को क्या बोलेंगे, इस तरह के प्रोसेस को क्या बोलेंगे? ठीक है, options rehabilitation, deinstitutionalisation, both A and B, that is rehabilitation and deinstitutionalization, or none of the above. Correct answer is option, yes, जल्दी से, correct answer is option B, that is deinstitutionalization, क्योंकि यहां पर उसको हम जो है मतलब क्या कर रहे हैं, कम्युनिटी केयर में उसको रखने की बात कर रहे हैं, ना कि, कि हम आपको रिहैब में रखेंगे या हम जो है आपको सेंटर में अभी हम आपके ऊपर और ज्यादा देखेंगे, वो उसको भेज देते ताकि नॉर्मल लाइफ लीड कर सके। Clear? So correct answer is option B, that is deinstitutionalization.
Question number 17, the reaction to external stressors is called. जब आप एक्सटर्नल स्ट्रेसर को रिएक्ट करते हो तो उसे क्या बोलते हैं? फ्रस्ट्रेशन, स्ट्रेन, स्ट्रेसर या कंफ्लिक्ट? क्या बोलेंगे जल्दी बताओ। फ्रस्ट्रेशन, स्ट्रेन, स्ट्रेसर या conflict. Correct answer option B, that is strain. जब भी आप रिएक्ट करते हो एक्सटर्नल स्ट्रेसर को लेके तो उसे स्ट्रेन कहा जाता है। Fine. Last question of section A, assertion. Stress inoculation is a cognitive behavioural technique. Stress inoculate करना एक कॉग्निटिव बिहेवियरल टेक्निक है। Reason, it helps replace negative thoughts with rational ones and focuses on both cognition and behaviour. तो ये नेगेटिव थॉट्स को रिप्लेस कर देती है रेशनल के साथ में और कॉग्निशन और बिहेवियर या कॉग्निटिव बिहेवियर दोनों के ऊपर जो है फोकस करती है। क्लियर? सो असर्शन कह रहा है stress inoculation is a cognitive behavioural technique और रीजन कह रहा है it helps replace negative thoughts with rational ones and focuses on both cognition and behaviour. आप मुझे बताओगे कि करेक्ट आंसर क्या है, ठीक है। Option A both are true, reason is correct explanation. Option B both are true but reason not correct explanation. Option C assertion true, reason false. Option D assertion false, reason true. Correct answer is option A, that is both the statement are true and reason is the correct explanation of A. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि स्ट्रेस इनोक्यूलेशन एक कॉग्निटिव बिहेवियरल टेक्निक का ही टाइप है, ठीक है। इसके अंदर जो आप नेगेटिव थॉट्स अपने अंदर रखे हुए हो उसको जो है रिप्लेस करते हैं और आपके अंदर रेशनल थॉट्स आने लग जाते हैं, जिसकी वजह से आप अपने कॉग्निशन, अपने बिहेवियर दोनों चीजों के ऊपर फोकस कर पाते हो। इसीलिए correct answer is option A. Clear? कोई डाउट है यहां तक? आई होप सो नहीं होना चाहिए। That is all about your section A. तो इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं आपके सेक्शन ए में आएंगे। फैक्चुअल क्वेश्चन आ सकते हैं, आपको उसके लिए कंसेप्ट क्लियरिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। बट बहुत बार देखो, एक चीज मैं आपको बताऊं, फैक्चुअल क्वेश्चन में कंसेप्ट क्लियर है अच्छी बात है, कंसेप्ट क्लियर होता है तो बहुत सी चीजें याद भी रह जाती हैं, वो भी अच्छी बात है। बट कभी-कभी ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं जो शायद हमने सोचा नहीं था कि ऐसा भी पूछेंगे क्या, इतना छोटा सा थोड़ी ना पूछेंगे या इसके बारे में थोड़ी ना पूछेंगे, बट द क्वेश्चन कम्स, ठीक है। और फिर हमको ऐसा लगता है ओ हमने तो ये पढ़ा ही नहीं था। एंड मैं आपको बताऊं कि जो सेक्शन ए है वो 18 मार्क्स का है, ठीक है। 18 मार्क्स मतलब कुछ होता है, ओके। हमको ऐसा नहीं सोच रहे हैं कि बस 18 क्वेश्चंस ही तो आ रहे हैं या 18 एमसीक्यूज ही तो हैं। वो 18 मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आपको जो दो चीज मैं आपको बताऊं, एक शॉर्ट नोट्स जो मैंने आपको बोले बनाने के लिए, आप वो जरूर बनाओ और आप उसको लास्ट टाइम में रिवाइज करना आपको देखना बहुत हेल्पफुल रहेंगे। पहली चीज ये। दूसरी चीज, कंसेप्ट आपके क्लियर होनी चाहिए। मैंने आपको कहा कंसेप्ट क्लियरिटी के साथ साथ में यू हैव टू और you must read all the chapters.
देखो, ये मैं सभी सब्जेक्ट्स के लिए बता रही हूँ, सभी सब्जेक्ट्स के एमसीक्यूज के लिए बता रही हूँ कि जब आपको ऐसे लगे ना कि हाँ अब मैंने पूरा पढ़ लिया है, ये इतनी इतनी चीज़ें हो गई हैं, या कभी ऐसा होता है ना कि अब पढ़ने का मन नहीं कर रहा, अब जो है कुछ नई चीज़ दिमाग में नहीं आ रही है, just sit, just sit, but present mind के साथ में, और चैप्टर्स को रीड करो, बस रीड करो, ठीक है, रीड करो। आपको लगता है अच्छा ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, जैसे एक एग्जांपल मैं आपको दूं कि सिगमंड फ्रायड ने, आपने, आप पढ़ रहे थे, आपने देखा कि सिगमंड फ्रॉइड है, इन्होंने पर्सनालिटी डेवलपमेंट की थ्योरी दी है, आपको नहीं पता था, मान लो एक एग्जाम्पल, वैसे तो पता ही होगा इतना बार पढ़ा है, बट मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रही हूँ कि सिगमंड फ्रॉइड ने ये वाली थ्योरी दी, अच्छा ये तो मुझे पता नहीं था, तो मैंने क्या करा इसको अपने नोट्स में एड ऑन कर लिया। कुछ नहीं करना, मैं नहीं कह रही आपको याद करना है, बस उसको लिख के रखो और बाद में जब एग्जाम टाइम हो उसको पूरा रिवाइज कर दो। क्लियर? इतना आपको एमसीक्यूज के लिए करना है हर एक सब्जेक्ट में। Okay, let's move on to section B. Section B में क्वेश्चन नंबर 19 से लेके 23 तक है, फॉर 2 मार्क्स 30 वर्ड्स, मतलब कि क्वेश्चन नंबर 19, 20, 21, 22, 23, टोटल 5 क्वेश्चंस हैं, आपको इनको आंसर करना है 30 वर्ड्स ईच। हर एक क्वेश्चन को 30 वर्ड्स में आंसर करना है, आपको एक क्वेश्चन के लिए 2 मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो ज्यादा अननेसेसरी हमको नहीं लिखना है, उतना ही लिखना है जितना पूछा गया है, ताकि हमारी 30 वर्ड लिमिट कंप्लीट हो और फिर हम आगे अपने नेक्स्ट सेक्शंस पर मूव कर सकें। क्लियर? तो ये आपको एक चीज ध्यान में रखनी है। चॉइसेस मिल जाएंगी, एक दो क्वेश्चंस में चॉइसेस भी मिल जाती हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके, चलो क्वेश्चन नंबर 19 देखो। With the help of an example, illustrate how target characteristics play an important role in bringing about attitude change. एक एग्जाम्पल लेके आपको बताना है कि जो टारगेट कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो कैसे एटीट्यूड चेंज करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ओके, देखो मैं पहले आपको थोड़ा समझाती हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगी आंसर में क्या-क्या लिखना है। Qualities of the target, target की क्वालिटीज क्या होती है? हम क्या बोल रहे हैं कि टारगेट जो है, टारगेट कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं, ये कैसे एटीट्यूड में चेंज लाएंगे। तो टारगेट के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, क्या क्वालिटीज होती हैं? तो जैसे persuadability, strong prejudices, self esteem, intelligence, ये सब इन्फ्लुएंस करते हैं likelihood and extent of attitude change. पर सिर्फ 10-12 वर्ड्स तो नहीं लिखने हैं, थोड़ा और लिखना है। तो देखो, people who have more open and flexible personality, वो लोग इजीली चेंज हो जाते हैं। एडवर्टाइजर्स इससे बहुत ज्यादा बेनिफिट होते हैं। लेकिन जिन लोगों के स्ट्रांग प्रेजुडाइसेस होते हैं उनके अंदर चेंजेस लाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
जिन लोगों के अंदर लो सेल्फ एस्टीम होता है, उनके अंदर सफिशिएंट कॉन्फिडेंस नहीं होता, तो उनके एटीट्यूड में चेंज उतना इजीली नहीं आता एज कंपेयर टू दोज जिनमें हाई सेल्फ एस्टीम है। क्लियर? तो आपको पहले बताना है कि टारगेट के कैरेक्टरिस्टिक्स होते क्या हैं और फिर ये कैरेक्टरिस्टिक्स जो है करते क्या है एटीट्यूड में। तो एटीट्यूड को ओपन, मतलब एटीट्यूड में लाइकलीहुड और एक्सटेंट बढ़ा देते हैं चेंज लाने के। अब अगर एटीट्यूड आपका ओपन फ्लेक्सिबल है या हाई सेल्फ एस्टीम है तो इजीली चेंज हो जाएगा, लेकिन अगर इसके अपोजिट है तो चेंजेस आने में दिक्कत होगी। क्लियर? बस इतने पॉइंट्स हैं आपको नोट करना है। Okay, let's move on to next question. Question number 20, list the symptoms of separation anxiety disorder और एसएडी। आपको इसके सिम्टम्स बताने हैं। सो, हम बताएंगे कि separation anxiety disorder another type of anxiety disorder है, एंजाइटी डिसऑर्डर का ही एक टाइप है। जिनको सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर होता है वो कैसे होते हैं? फियरफुल होते हैं, एंशियस होते हैं। एंशियस किस चीज को लेके? Separation from attachment figures to an extent जो कि डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट नहीं होता है। जिन बच्चों के अंदर एसएडी होता है उनको डिफिकल्टी होती है अपने रूम में अकेले रहने में, आ, स्कूल अकेले जाने में, या घर में या किसी नई सिचुएशन को फेस करने में उन लोगों को बहुत डर लगता है और हमेशा अपने पेरेंट्स के शेडो में ही रहना पसंद करते हैं। इस सेपरेशन को अवॉइड करने के लिए बच्चे जो हैं जिनको एसएडी होता है, they will scream, they will throw severe tantrums और मेक सुसाइडल गेस्चर्स। तो हमने एक एग्जाम्पल भी दे दिया और हमने उसके सिम्टम्स भी बता दिए, और सिम्टम्स भी आप जो है इसके अंदर एलेबोरेट थोड़ा सा ब्रीफ कर सकते हो। अब इसी में एक और क्वेश्चन है और में क्वेश्चन नंबर 20 में चॉइस आपको मिल रही है, what is obsessive compulsive disorder, that is OCD. OCD क्या होता है वो आपको थोड़ा सा शॉर्ट में बताना है, तो हम बता देंगे कि जिनको भी ओसीडी होता है वो अपने preoccupation with specific ideas are unable to prevent themselves. देखो बेसिकली ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर होता क्या है? ऑब्सेशन क्या होता है? किसी चीज को लेके आप बार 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 सोच रहे हो या उसको लेके आप बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव काइंड ऑफ हो गए हो, ठीक है, that is a kind of obsession, किसी चीज का बिल्कुल दीवाना हो जाना, है ना, uh, दीवाना उस सेंस में नहीं, ठीक है, यहाँ पर मतलब अभी मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगी, दैट इज ऑब्सेशन। कंपल्सिव मतलब कोई चीज मतलब बहुत ही ज्यादा कंपल्सरी है उसको करना। अब ऐसे समझो कि ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर होता क्या है। जिनको भी ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर होता है वो अपने आइडियाज, स्पेसिफिक आइडियाज को कंट्रोल नहीं कर पाते and are unable to prevent themselves from repeatedly carrying out a particular act या सीरीज ऑफ एक्ट।
और अपने आप को कोई एक काम जो बार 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 हो रहा है वही करें। जैसे एक एग्जांपल ले लो, मुझे ओसीडी है, ठीक है, तो अब जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आ, मैं डिशेस वॉश कर रही थी, ठीक है, और डिशेस मैंने वॉश कर दिए, अच्छे से डिशेस वॉश करके मैंने रख दिए। अब उसके बाद में मुझे फिर से लग रहा है कि नहीं अभी अच्छे से क्लीन नहीं हुए, तो मैंने वापस से उठा के पूरे वॉश कर दिए। फिर मुझे लगा नहीं अभी भी थोड़ा ऑयली है, मुझे फिर से इसको बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए, तो मैं उसको वापस से पूरा वॉश करने लगी। तो ये क्या हो रहा है कि भले मैं थक भी जा रही हूँ उस चीज़ को कर करके, या भले मेरे अंदर जो है मतलब बिल्कुल हिम्मत नहीं बची है, बट स्टिल मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रही हूँ उस एक थॉट या उस एक आइडिया से, ठीक है। तो ये होता है आपका ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। जिन भी लोगों को ये होता है वो अपने थॉट्स को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और साथ ही साथ में किसी पर्टिकुलर एक्ट को बार बार करते रहते हैं। नॉर्मल एक्टिविटीज को भी कैरी करने की एबिलिटी उनके अंदर नहीं रह जाती। ऑब्सेसिव बिहेवियर का मतलब ही होता है कि आप किसी पर्टिकुलर आइडिया या टॉपिक के बारे में थिंकिंग करना जो है बंद नहीं कर पा रहे हो, यानी अपनी थिंकिंग को स्टॉप नहीं कर पा रहे हो। जो भी पर्सन इसमें इन्वॉल्व होते हैं वो इन दे मतलब दे फाइंड कि ये जो थॉट्स हैं वो बड़ी अनप्लीजेंट या शेमफुल हैं। कंपल्सिव बिहेवियर मैंने आपको बताया कि आपको सर्टेन बिहेवियर को बार बार करना है, चाहे आप चाहो या ना चाहो। कुछ कंपल्शंस होते हैं जैसे काउंटिंग करना, ऑर्डरिंग करना, चेकिंग करना, टचिंग करना, वॉशिंग करना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैं ऐसी जा रही थी, मेरे से ये बोर्ड टच हो गया, बट मेरे को लगा नहीं ऐसा, तो मैं वापस से उसको टच कर रही हूँ, मैं वापस से उसको टच कर रही हूँ, बट बट एक काइंड ऑफ सेटिस्फैक्शन नहीं आ पाता, ठीक है। तो वो किसी तरीके का एक ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर होता है, उसको आपको थोड़ा सा ब्रीफ करना है, थोड़ा सा ब्रीफ करना है, भावनाओं में बह के पूरा अपना ओसीडी नहीं यहाँ पे बता देना है, ठीक है। तो उसको जो है आपको ब्रीफिंग करनी है। Next question number 21, how did Erich Fromm described personality? Erich Fromm कैसे पर्सनालिटी को डिस्क्राइब करते हैं ये आपको बताना है। देखो, Fromm developed his theory from a social orientation. Fromm जो है ये पर्सनालिटी की जो थ्योरी है उसको सोशल ओरिएंटेशन से लिंक करते हैं या उसके साथ में स्टार्ट करते हैं। वो ह्यूमन बींग्स को सोशल बींग्स की तरह देखते हैं और बोलते हैं और उनकी रिलेशनशिप को वैसे ही समझते हैं कि हम सभी जो हैं सोशल बींग्स हैं, हम सभी सोसाइटी का पार्ट हैं। तो बोलते हैं कि जो साइकोलॉजिकल क्वालिटीज होती हैं हमारे अंदर, जैसे कि growth and realization of potentials resulted from a desire for freedom, striving for justice and truth, ये सारी की सारी जो क्वालिटीज हैं ये कहाँ से आ रही हैं? सोसाइटी से आ रही हैं। Fromm holds that character traits develop our, uh, from our experiences with other individuals. हमारा कैरेक्टर, हमारी पर्सनालिटी कैसे होगी ये तब ग्रो करती है जब हम दूसरे लोगों के साथ में इंटरेक्ट करते हैं। तो बहुत हद तक एरिक फ्रॉम की थ्योरी जो थी वो सही थी, ठीक है। तो थोड़ा सा उसको भी ब्रीफ करना है कि कैसे उन्होंने पर्सनालिटी को डिस्क्राइब किया था। It is formed because of the interaction with the other individuals और द सोसाइटी।
अब कल्चर जो है, मतलब इसी में उन्होंने कंटिन्यू किया था कि कल्चर जो है वो mode of existence of a given society की वजह से शेप होता है। मतलब जब सोसाइटी बनती है तब कोई एक कल्चर बनता है, और जिनमें डोमिनेंट कैरेक्टर ट्रेट्स होती हैं किसी सोसाइटी के अंदर, वो सोशल प्रोसेस और कल्चर को शेप कर देते हैं, ठीक है, जो पावरफुल होते हैं। और इन्हीं के वर्क रिकॉग्नाइज करते हैं कि क्या चीज़ पॉजिटिव होगी, क्या चीज़ नेगेटिव होगी, और यही सारी चीज़ें एक पर्सनालिटी डेवलपमेंट में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। This is according to Erich Fromm. Next question, question number 22। समझ में आ रहा है आपको क्वेश्चंस? ठीक है, और आपको कितना लिखना है ये भी समझ में आ रहा है ना? 30 वर्ड्स, बस 2-3 पॉइंट्स लिखे, दैट्स इनफ, ज़्यादा नहीं लिखना। वही मैं बार बार बोलती हूँ कि भावनाओं में नहीं बहना है लिखते लिखते कि लिखे जा रहे हैं लिखे जा रहे हैं, एक दो पेज इसी में लिख दिए तो नंबर तो दो ही मिलने हैं, ज़्यादा थोड़ी ना मिलेंगे, ठीक है। Question number 22, describe any three factors that contribute to healing in psychotherapy. कोई ऐसे तीन फैक्टर्स जिन जो कि साइकोथेरेपी में हेल्प करते हैं या हीलिंग करने में हेल्प करते हैं। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं, उनमें से तीन जो हैं वो ये है। सबसे पहली चीज़, थेरेपिस्ट कौन सी टेक्निक अडॉप्ट कर रहा है, ठीक है, और उसको कैसे पेशेंट या क्लाइंट के ऊपर इंप्लीमेंट करता है, ये सबसे पहली चीज़ है। दूसरी चीज़ थेराप्यूटिक अलायंस, यानी थेरेपिस्ट और क्लाइंट के बीच में किस तरह की रिलेशनशिप है। अगर थेरेपिस्ट रेगुलरली अवेलेबल है और एक तरीके का वार्मथ, एम्पैथी अपने क्लाइंट को प्रोवाइड करता है तो वो थेराप्यूटिक अलायंस जो है वो बहुत पॉजिटिव रहेगा। तीसरा, आउटसेट ऑफ थेरेपी, मतलब जब थेरेपी कंप्लीट हो जाती है तो पेशेंट या क्लाइंट जो कि इंटरव्यू किया जाता है इनिशियल सेशंस वगैरह में, उसकी प्रॉब्लम, नेचर ऑफ प्रॉब्लम को समझना, उसको अनबर्डन करना, उसकी इमोशनल प्रॉब्लम्स को हटाना, इसे इमोशनल अनबर्डनिंग या कैथार्सिस कहते हैं। तो ये भी हीलिंग होती है। और साथ ही साथ में जब थेरेपी वगैरह कंप्लीट हो जाए तो आप उसको नॉन जजमेंटल मैनर में सारी चीज़ें बताओ तो वो भी एक तरीके का थेरेप्यूटिक, मतलब साइकोथेरेपी में हीलिंग का काम करता है। क्लियर? ये भी लिख पाओगे? Okay, let's move on to the last question of section B, question number 23. What do you understand by delay of gratification? Explain the techniques used for the same. Delay for gratification का मतलब क्या होता है, कौन सी टेक्निक्स इसके लिए यूज होती हैं? ओके, ये हमको बताना है। देखो, लर्निंग टू डिले और डिफर द ग्रेटिफिकेशन, यानी कि delay of gratification of needs is called self control. जब आप चीजों, मतलब जब ये चीज आप सीख रहे होते हो तो इसको क्या बोलते हैं, सेल्फ कंट्रोल करना। सेल्फ कंट्रोल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे लॉन्ग टर्म गोल्स को अचीव करने में। टेक्निक जो यहाँ पर यूज होगी वो सेल्फ कंट्रोल होगी, ठीक है।
Observation of own behavior is one of them. This provides us with necessary information that may be used to change, modify, strengthen certain aspects of self. तो सेल्फ कंट्रोल आपको लेकर आना है जिसके थ्रू आप अपने आप के कुछ सर्टेन एस्पेक्ट्स को मॉडिफाई कर सकते हो, इवन चेंज स्ट्रेंथन कर सकते हो। Self instruction another important technique है। तो पहला तो सेल्फ कंट्रोल हो गया, दूसरा हो गया सेल्फ इंस्ट्रक्शन। तो थोड़ा सा डिले ऑफ ग्रेटिफिकेशन बताया, फिर टेक्निक्स बताई, तो पहला सेल्फ कंट्रोल हो गया, फिर सेल्फ इंस्ट्रक्शन हो गया, फिर सेल्फ रीइंफोर्समेंट हो गया। तो थोड़ा थोड़ा इन सभी को यहाँ पे ब्रीफ करना है। Self instruction is another important technique. We often instruct ourselves to do something and behave the way we want to. Such instructions are quite effective in self regulation. तो सेल्फ इंस्ट्रक्शन जो है वो एक अनदर इंपॉर्टेंट टेक्निक है जिसमें हम इंस्ट्रक्ट कर रहे होते हैं अपने आप को कि हम कोई चीज़ करें या जिस तरीके से हम बिहेव करना चाहते हैं सर्टेन वे में उस तरीके से करें, तो ये इंस्ट्रक्शन इफेक्टिव होते हैं। सेल्फ इन्फोर्समेंट थर्ड टेक्निक है, इसमें rewarding behaviours that have pleasant outcomes. तो जो बिहेवियर करने से प्लीजेंट आउटकम्स रहे हैं उन बिहेवियर्स को रिवार्ड प्रोवाइड करना एक तरीके का रीइंफोर्समेंट। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं है यहाँ तक? ठीक है, आगे समझ में। तो इस तरीके से आपको अपने क्वेश्चंस को आंसर करना है सेक्शन बी में। मैंने आपको बताया बहुत छोटा सा सेक्शन है, बस पांच क्वेश्चन है और पांच क्वेश्चन भी आपको थर्टी वर्ड्स में आंसर करना है। मैक्सिमम बता रही हूँ मैं आपको, मैक्सिमम थर्टी मिनट्स में आप आंसर कर सकते हो मैक्सिमम, क्योंकि मान लो क्वेश्चन आया, थोड़ा आपने सोचा भी, थोड़ा लिखा भी, तो आराम से, ये मैं मैक्सिमम बोल रही हूँ, मेरे हिसाब से तो आप लोगों को ट्वेंटी मिनट्स में इसको कंप्लीट करना चाहिए वो, लेकिन तब हो पाएगा जब आपके कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होंगे और आप पढ़ाई बहुत अच्छे से करोगे। ठीक है, तो ये आपको जो है इस तरीके से अपने सेक्शन बी को आंसर करना है। Now you have section C. Section C में फोर क्वेश्चंस हैं। ये क्या है? फोर मार्क्स के, मतलब four questions for three marks and sixty words. आपको इन क्वेश्चंस को फोर, मतलब फोर क्वेश्चंस हैं, थ्री मार्क्स में आंसर करना है। हर एक क्वेश्चन को आंसर करने का थ्री मार्क्स मिलेगा और सिक्सटी वर्ड लिमिट है। जब सिक्सटी वर्ड लिमिट होती है तो थोड़ा सा, अभी तक हम क्या कर रहे थे, थोड़े कुछ कुछ पॉइंट्स बता रहे थे, ब्रीफिंग कर रहे थे, अभी थोड़ा सा उसको डिस्क्राइब करेंगे हल्का सा, बिल्कुल ठीक है, थोड़ा सा उसके अंदर जो है और चीजों को ऐड ऑन करेंगे। हमेशा याद रखना, चाहे आप किसी भी सेक्शन के क्वेश्चन को आंसर कर रहे हो, हमेशा उसमें आप हाईलाइट्स करो, ठीक है, हाईलाइट्स करो और साथ साथ में एग्जाम्पल्स यूज करो। आपको लगता है कोई एग्जाम्पल यहाँ पे यूज हो सकता है, लिख दो उसको। डिटेल में आपको डिस्क्राइब नहीं करना पूरा, लेकिन आप अगर आपको आता है तो वहां एग्जाम्पल लिख दो, हाईलाइट्स आपको पता है तो उसको हाईलाइट कर दो। क्लियर? ये करना है हर एक आंसर में, चाहे सेक्शन बी हो, चाहे सी हो, डी हो, कोई सा भी हो। ओके, क्वेश्चन नंबर 24।
Elaborate the emotional and cognitive effects of stress. Stress के इमोशनल और कॉग्निटिव इफेक्ट को आपको यहाँ पर थोड़ा सा इलेबोरेट करना है। देखो, stress can affect every aspect of our life. Stress चाहे तो हमारी लाइफ के हर एक एस्पेक्ट को बदल सकता है और स्ट्रेस के इफेक्ट जो होते हैं वो फिजियोलॉजिकल से लेके इमोशनल, इमोशनल से लेके सोशल तक होते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम इमोशनल और कॉग्निटिव की बात करेंगे। इमोशनल इफेक्ट की अगर हम बात करें तो those who suffer from stress are far more likely to experience mood swings and show erratic behavior that may alienate, alienate them from family and friends. जिनको भी स्ट्रेस होता है वो ज़्यादातर उनको मूड स्विंग्स होते हैं, ठीक है, और साथ ही साथ में वो बहुत ही इराटिक बिहेवियर करने लग जाते हैं, बहुत चिड़चिड़े से हो जाते हैं, कहीं ना कहीं अपनी फैमिली और फ्रेंड्स से दूर होना स्टार्ट कर देते हैं। कुछ केसेस में ये स्टार्ट होता है with vicious, vicious circle of decreasing confidence. धीरे धीरे करके आपका कॉन्फिडेंस कम होने लगेगा, सीरियस इमोशनल प्रॉब्लम्स होने लगेंगे, जैसे आपको एंजाइटी होगी, आपको डिप्रेशन होगा, आपको किसी तरीके का फिजिकल टेंशन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और साथ ही साथ में इसके through psychological tension, mood swings ये सब भी बढ़ने लग जाते हैं, मतलब वो सीरियसनेस आने लग जाती है। क्लियर? तो ये है आपका इमोशनल इफेक्ट। सेकेंड है कॉग्निटिव इफेक्ट। इसमें क्या होता है, अगर स्ट्रेस प्रेशर कंटिन्यू होता है, मतलब अगर जो प्रेशर आप बहुत ज़्यादा फील कर रहे हो स्ट्रेस की वजह से, तो इससे मेंटल ओवरलोड होने लग जाता है, आपके माइंड में बहुत भारीपन लगने लग जाता है, ऐसा लगने लग जाता है कि यार, अ, मतलब कितना हेक्टिक हो रहा है ये सब कुछ, ये कित-, सब कुछ कितना ज़्यादा है, आप बहुत ओवरबर्डन फील करने लग जाते हो। ये suffering from high level of stress से लेके इंडिविजुअल्स तक, मतलब this can lose their ability to make sound decisions. इतना ज़्यादा ओवरलोड हो जाता है इसकी वजह से कि एक पर्सन जो है अच्छे डिसीजंस भी नहीं ले पाता, प्रॉब्लम्स को सॉल्व नहीं कर पाता, फॉल्टी डिसीजंस लेने लग जाता है घर में, करियर में, वर्क प्लेस में, हर एक चीज़ में, जिसकी वजह से आर्ग्यूमेंट्स होंगे, फेलियर होगा, फाइनेंशियल क्राइसिस आने लगेगा उसको, और इवन ये भी हो सकता है कुछ केसेस में कि वो अपनी जॉब भी खो सकता है। तो जो कॉग्निटिव इफेक्ट्स होते हैं वो होते हैं जैसे poor concentration, reduced short term memory capacity and many more. Clear? तो बता सकते हैं ना इमोशनल और कॉग्निटिव स्ट्रेस के क्या इफेक्ट्स होते हैं, ठीक है। Next question, question number 25, elaborate any two theories of intelligence based on the psychometric approach. तो आपको दो थ्योरीज ऑफ इंटेलिजेंस बतानी है साइकोमेट्रिक अप्रोच के बेसिस पे। देखो, अ, यहाँ पर हमको पहले साइकोमेट्रिक अप्रोच को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि the psychometric approach considers intelligence as an aggregate of abilities and it expresses the individual's performance in terms of a single index of cognitive abilities. Some of the theories of psychometric approach are, पहले थोड़ा सा साइकोमेट्रिक अप्रोच को हमने डिफाइन किया कि यहाँ पर हम इंटेलिजेंस को एग्रीगेट ऑफ एबिलिटीज़ के अंदर कंसिडर करते हैं और यहाँ पे इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस जो है वो एक single index of cognitive abilities के अंदर, अ, एक्सप्रेस की जाती है इस तरीके से।
अब इसकी कुछ थ्योरीज होती हैं, जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें डिफरेंट कल्चरल ट्रेडिशंस के बेसिस पर, तो बिनेट की थ्योरी है इंटेलिजेंस को लेके, अल्फ्रेड बिनेट, जो was rather simple as it arose from his interest in differentiating more intelligent from less intelligent individuals. Binet की theory is as simple as it is, ठीक है। ये क्या करते हैं, इंडिविजुअल्स uh, को कैटेगराइज कर देते हैं कि या तो आप बहुत इंटेलिजेंट हो या तो आप कम इंटेलिजेंट हो। इट इज नथिंग कि आप इतना इंटेलिजेंट हो या आप बिल्कुल इंटेलिजेंट नहीं हो या इस टाइप से, या तो आप इतने इंटेलिजेंट हो मतलब मोर इंटेलिजेंट हो या तो फिर आप लेस इंटेलिजेंट हो। तो यहाँ पर वो कंसेप्चुलाइज करते हैं इंटेलिजेंस को एक सिमिलर सेट ऑफ एबिलिटीज के अंदर कि अगर ये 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 चीज़ों की एबिलिटीज़ आपके अंदर है या इन प्रॉब्लम्स को या प्रॉब्लम सॉल्विंग में आप इन चीज़ों को यूज़ करते हो, है ना, दैट मीन्स कि हर एक problem in an individual's environment में होती है, उसको सॉर्ट आउट करने के लिए अगर आप इस सिमिलर सेट ऑफ एबिलिटीज़ में से यूज़ करते हो दैट मीन्स आप इंटेलिजेंट हो, और अगर आप नहीं कर पाते हो that means you are less intelligent. और उनकी जो थ्योरी है इंटेलिजेंस की उसको यूनी या one factor theory of intelligence भी बोला जाता है, क्योंकि वो जस्ट क्या करते हैं, concept, conceptualized intelligence as consisting of one similar set of abilities which can be used for solving any or every problem. कोई भी प्रॉब्लम आती है आपके एनवायरनमेंट में, आपके आसपास में, आप जिस भी एनवायरनमेंट में रह रहे हो, you can just use this one set of abilities. If you can use it in an effective way that means you are more intelligent, if you can't you are less intelligent. ठीक है, that is the Alfred Binet's theory. ये फर्स्ट थ्योरी होगी। सेकेंड थ्योरी थी आर्थर जेंसन ने दी थी, हायरार्किकल मॉडल ऑफ इंटेलिजेंस। इसमें वो क्या करते हैं, सिंपली इंटेलिजेंस या एबिलिटीज को दो लेवल्स में बांट देते हैं, लेवल वन और लेवल टू। लेवल वन में एसोसिएटिव लर्निंग होती है, ठीक है, जैसे रोट लर्निंग या मेमोराइजिंग, जिसमें आउटपुट जो है that is more और less similar to the input. मतलब मैंने आपको बोला इतनी चीज याद कर लेना, आपने उतनी चीज याद करके मुझे बता दी, that is level one. Level two होती है कॉग्निटिव कॉम्पिटेंस। यहाँ पर आपकी हायर ऑर्डर स्किल्स जो होती हैं, एच ओ टी एस जिसको बोला जाता है, हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स या एबिलिटीज, तो उसमें हम देखते हैं कि आपका जो इनपुट है उससे कितना आउटपुट आप ला सकते हो। मतलब मैं आपको थोड़ी चीज़ बोलूं लेकिन आप उसमें थिंकिंग वगैरह या अपनी कॉग्निशन को यूज करके एक बहुत ही ग्रेट चीज़ प्रोड्यूस करके दो या उसका इफेक्टिव आउटपुट हो, तो that is the level two. ठीक है, तो एक हमने अल्फ्रेड बिनेट की बता दी, एक हमने आर्थर जेंसन की बता दी, दो थ्योरीज बोली थी उन्होंने साइकोमेट्रिक अप्रोच को लेके। Clear? Okay, further question number 26, is there a consistency between attitude and behaviour? Explain. क्या एटीट्यूड और बिहेवियर के बीच में कोई कंसिस्टेंसी होती है? ठीक है, अगर होती है तो उसको आपको एक्सप्लेन करना है। देखो, हमारा जो बिहेवियर होता है वो हमारे एटीट्यूड को रिफ्लेक्ट करता है, एटीट्यूड क्या है? हमारे, अ, एक स्टेट ऑफ माइंड है ना, हमारे क्या थॉट्स हैं, क्या आइडियाज हैं, क्या व्यूज हैं चीज़ों को लेके, दैट इज आवर एटीट्यूड। वो एटीट्यूड हमारे बिहेवियर के थ्रू रिफ्लेक्ट हो जाता है। So there is a consistency between attitude and behaviour. अब हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। अ, पहले तो उनने पूछा is there is a consistency, तो हम बताएंगे येस। यहां पर आ जाएगा yes, there is a consistency between attitude and behaviour. Now how we will explain it further. Individual's attitude may not always be exhibited through behavior. Likewise, one's actual behavior may be contrary to one's attitude towards a particular topic. Psychologists have found that there will be consistency between attitudes and behavior when, देखो एक चीज तो ये हो सकती है कि जरूरी नहीं जैसा मेरा एटीट्यूड हो हर बार मैं वैसा ही बिहेवियर रिफ्लेक्ट करूं। ये भी जरूरी नहीं है कि हो सकता है कि मतलब, मतलब ये भी हो सकता है ना कि मेरा एटीट्यूड कुछ और है लेकिन मैं बिहेवियर में कुछ और रिफ्लेक्ट कर रही हूँ। तो इसीलिए एटीट्यूड और बिहेवियर में कंसिस्टेंसी होती है, इसे दिखाने के लिए साइकोलॉजिस्ट ने कुछ चीजें बताई, जैसे, अ, मतलब कब हमको बिहेवियर और एटीट्यूड में कंसिस्टेंसी देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले attitude is strong and occupies a central place in the attitude system. I don't think so ये एक्सप्लेन करने की जरूरत है, अंडरस्टूड है, है ना। Person is always aware of his or her attitude. There is very little or no external pressure for the person to believe in a particular way. For example, when there is no group pressure to follow a particular norm. तो अगर इस तरह की चीजें होंगी तो जो भी एटीट्यूड आप कैरी करते हो वो आपके बिहेवियर में रिफ्लेक्ट होगा ही होगा। Then the person's behavior is not being watched or evaluated by others, that means non-judgmental. The person thinks that the behavior would have a positive consequence and therefore intends to engage in that behavior. जो पर्सन है उसको ऐसा लगता है कि उसका जो बिहेवियर है उसके पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेस होंगे और इसीलिए वो फिर उस बिहेवियर में एंगेज हो जाता है। तो ऑल दीज थिंग्स, uh, मतलब जस्टिफाई कि there is a consistency between attitude and behaviour if these conditions prevail. Clear? ठीक है, आई होप सो यहाँ तक भी कोई डाउट नहीं है। <coughs> Now you have the और पार्ट ऑफ क्वेश्चन नंबर 26। ठीक है, मतलब अभी हमने 25 देखा, मतलब 24, 25, 26, 26 में आपको चॉइस मिल रही है सेक्शन सी के अंदर। Elaborate the two step model of attitude change with the help of example. दो स्टेप मॉडल है एटीट्यूड चेंज का, वो बताना है एग्जांपल के साथ में। देखो, the two step concept was proposed by S M Mohsin, he is an Indian psychologist. Clear? ऐसे हाईलाइट्स करने हैं जो मैं आपको बोलती थी हाईलाइट का। According to him, attitude change takes place in the form of two steps. पहली स्टेप क्या है? The target of change identifies with the source. The target is the person whose attitude is to be changed. देखो, Target of change identified with the source. Target कौन है? जिसके एटीट्यूड में चेंज हमको लाना है। सोर्स क्या है? Person through whose influence the change is to take place. मतलब ये आपका क्या है? ये है आपका टारगेट। आपको इसके एटीट्यूड में चेंज लेकर आना है। मान लो इसके एटीट्यूड में चेंज मेरे थ्रू आ रहा है, तो मैं क्या बन गई? सोर्स। तो पहली स्टेप उन्होंने ये बताई, टारगेट और सोर्स वाली। Identification means that the target has liking and regard for the source. Identification का मतलब ये कि ये टारगेट है और ये सोर्स है, तो ये दोनों जो है एक दूसरे को आइडेंटिफाई कर लेते हैं। आइडेंटिफाई इन द सेंस कि टारगेट जो है वो अपने सोर्स को लाइक करने लग जाता है, ठीक है। She or he puts herself himself in the place of target and tries to feel like him or her. Source must also have positive attitudes towards the target and regard and attraction becomes mutual. तो जब दोनों एक दूसरे की लाइकिंग डिसलाइकिंग को आइडेंटिफाई करेंगे और दोनों एक दूसरे के टुवर्ड्स में पॉजिटिव एटीट्यूड रखेंगे, तब जो है वो चेंज हमको देखने को मिलेगा। सेकेंड स्टेप में जो सोर्स है वो अपने अंदर से एटीट्यूड चेंज को शो करेगा by actually changing his or her attitude towards the attitude object. मान लो किसी पर्टिकुलर चीज को लेके इनका एटीट्यूड है, तो पहले जो है ये सोर्स अपने एटीट्यूड को चेंज करते हुए शो करेगा एक्चुअल में। Observing the source change attitude, the target also shows an attitude change through behavior. तो जब टारगेट एटीट्यूड को देखे, सोर्स को देखेगा कि इसके एटीट्यूड में चेंज आ रहा है, तो फिर टारगेट भी अपने एटीट्यूड को चेंज करेगा। तो ये टू स्टेप जो है उन्होंने बताई है कि पहला दोनों को जो है हमको फॉर्म करना है और दोनों एक दूसरे को आइडेंटिफाई कर ले, और दूसरे में दोनों एक दूसरे को फॉलो करने लग जाए। Clear? Okay, question number 27, explain any three intelligences of Gardner's theory of multiple intelligence. अब जो है हॉवर्ड गार्डनर ने थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस दी, आपको इसके तीन इंटेलिजेंस को एक्सप्लेन करना है। Howard Gardner total 8 types of intelligence की बात करते हैं, अलग अलग है ना, कि लिंग्विस्टिक भी होता है, फिर उसके साथ में म्यूजिकल भी होता है, मैथमेटिकल भी होता है, लॉजिकल भी होता है, हर एक तरीके की। आपको यहाँ पर उनमें से किसी तीन को एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो थोड़ा सा पहले हॉवर्ड गार्डनर के बारे में बताएँगे कि हॉवर्ड गार्डनर ने थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस दी, और उसमें बोलते हैं इंटेलिजेंस कोई एक सिंगल एंटिटी नहीं है, rather distinct types of intelligence होते हैं। हर एक इंटेलिजेंस दूसरे इंटेलिजेंस से इंडिपेंडेंट होता है, किसी के अंदर तीन चार हो सकते हैं, किसी के अंदर कोई एक ही हो सकता है। 8 टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस उन्होंने बताए थे, लेकिन उनमें से तीन को हम यहाँ पर डिस्क्राइब कर रहे हैं। सबसे पहला है body kinesthetic, that is ability to use whole और portions of body flexibility, flexibly and creativity. मतलब आप अपनी बॉडी या तो पूरी बॉडी को या अपनी बॉडी के किसी पार्ट को फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी के साथ में या क्रिएटिविटी के साथ में यूज कर सकते हो, तो वो बॉडीली काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस होती है। जैसे, अ, जो एथलीट्स होते हैं, डांसर्स होते हैं, एक्टर्स होते हैं, स्पोर्ट्स पर्सन्स होते हैं, जिमनास्ट होते हैं, वो कैसे अपनी बॉडी का यूज कर रहे होते हैं, इवन सर्जन्स, है ना। तो ये क्या करते हैं, इनके अंदर बॉडीली काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस होता है। जैसे डांसर्स की हम बात करें तो किस तरीके से फ्लेक्सिबिलिटी के साथ में अपना क्रिएटिव परफॉर्मेंस शो करते हैं। क्लियर? ये हो गया फर्स्ट।
सेकेंड इंटरपर्सनल। इंटरपर्सनल का मतलब क्या होता है? To understand, uh, the subtle aspects of others behaviour. और इंट्रापर्सनल होता है understand one's own feelings and motives. तो दोनों को थोड़ा-थोड़ा डिस्क्राइब करेंगे कि इंटरपर्सनल के अंदर क्या होता है कि आप दूसरों की फीलिंग्स, मोटिव्स, बिहेवियर को समझने की कोशिश करो। और psychologist, counsellors, politicians, social workers, religious leaders, इन सभी के अंदर हाई इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस होता है। क्योंकि आप देखो जो पॉलिटिशियंस वगैरह होते हैं वो कितने अच्छे से आपके मोटिव्स को, आपकी फीलिंग्स को समझ के आपको जो है, आ, मतलब एक तरीके से कन्विंस कर देते हैं। इंट्रापर्सनल में आपको खुद को समझना है, तो यहाँ पे जैसे कि, आ, आपकी आइडेंटिटी क्या है, ह्यूमंस का एग्जिस्टेंस क्या होता है, लाइफ का मीनिंग क्या है, फिलोसोफर्स, स्पिरिचुअल लीडर्स, ये सभी इसके अंदर आते हैं, ठीक है। इनके अंदर हाई इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस होता है। तो ये आपको कुछ इस तरीके से डिस्क्राइब करना है जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है। और भी बहुत तरह के इंटेलिजेंसेस होते हैं जैसे spatial, linguistic, mathematical, musical, naturalistic. आप इनमें से कोई भी तीन एक्सप्लेन कर सकते हो। Clear? Okay, let's move further. Question number 28 and here we start our section D. देखो अब जो सेक्शन डी है इसमें आपके 28 से लेके 31 तक क्वेश्चंस होंगे। That means total 4 questions, 4 marks each question, 120 words limit. मतलब 4 क्वेश्चंस हैं, आपको 4 मार्क्स मिलेंगे हर एक क्वेश्चन को आंसर करने के। 120 वर्ड्स में आपको क्वेश्चन को आंसर करना है। क्योंकि अब वर्ड लिमिट हमारे पास में ज्यादा है तो हमारे पास में मतलब क्वेश्चंस भी उसी टाइप के आएँगे। कोशिश करो कि थोड़ा सा एक इंट्रोडक्टरी पार्ट लिखो अपने आंसर के अंदर और फिर उसके बाद में उसमें आप क्या करो, सारे मतलब बाकी जो भी क्वेश्चन में मेन पार्ट पूछा गया है उसको आप आंसर करना स्टार्ट करो, ठीक है। तो इस तरीके से हमको सेक्शन डी के क्वेश्चंस को आंसर करना है। थोड़ा इंट्रोडक्शन, फिर main part of the answer. Clear? चलें बढ़े आगे। ओके, क्वेश्चन नंबर 28, elaborate the important elements of the group structure. Group structure के इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स होते हैं वो आपको बताना है और इसको हम यहाँ पर एलेबोरेट करेंगे थोड़ा सा ग्रुप के साथ में कि देखो ग्रुप्स जो फॉर्म होते हैं वो एक बहुत ही पॉजिटिव, अ, मतलब एक पॉजिटिव, अ, अपना इम्पेक्ट डालते हैं लोगों के ऊपर, क्योंकि जो लोग भी ग्रुप्स को ज्वाइन करते हैं दे ज्वाइन इट कि एक तरीके का असिस्टेंस, एक तरह की सिक्योरिटी उनको मिलेगी, वो, अ, जो है मतलब अकेले नहीं होंगे। और साथ ही साथ में ग्रुप्स एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी हमारे अंदर लेकर आते हैं। ग्रुप्स में जब हम पार्टिसिपेट करते हैं तो हम अपने आप को स्ट्रांग फील करते हैं। तो थोड़ा सा ग्रुप्स का इंट्रोडक्शन देंगे, ठीक है। इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे? ग्रुप्स। ग्रुप्स क्या होते हैं थोड़ा सा उसको हम बताएँगे 10 टू 20 वर्ड्स में। नेक्स्ट उन्होंने बोला इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स बताओ ग्रुप स्ट्रक्चर के। 4 एलिमेंट्स होते हैं, roles, norms, status and cohesiveness.
status and cohesiveness. ठीक है, अब आपको करना क्या है, आपको स्टार्ट करना है अपने आंसर को। सबसे पहले मतलब इंट्रोडक्शन दिया, then during the process of group formation groups also develop a structure. जब ग्रुप्स फॉर्म होते हैं तो ग्रुप्स एक अपना स्ट्रक्चर बना लेते हैं। हमें ये चीज याद रखनी चाहिए कि ग्रुप स्ट्रक्चर जो है उस एक स्ट्रक्चर के थ्रू ही मेंबर्स इंटरेक्ट करते हैं। तो इसके चार एलिमेंट्स होते हैं, ये लिखा हमने। Now just make a flow chart. Elements of group structure. ठीक है, मेरे पास स्पेस कम है इसलिए मैं छोटे में बना रही हूँ, आप इसको अच्छे से ड्रॉ करना। ठीक है, देखो roles, norms, status, cohesiveness. Just draw this. कर सकते हैं, इतना छोटा सा ही तो बनाना है। और फिर उसके बाद में अपने आंसर को स्टार्ट करो। पहले रोल्स को बताओ, फिर नॉर्म्स को बताओ, फिर स्टेटस को बताओ, फिर कोहेसिवनेस को बताओ। बहुत सिंपल तरीका है। ठीक है, फ्लो चार्ट्स बार बार बोल रही हूँ। देखो अब मैं आपको एक चीज बताऊं, फ्लो चार्ट्स आप थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चंस में भी कर सकते हो, बट अगर नहीं बनाते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मतलब देखो वैसे तो पूरे ही आंसर में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका आंसर अच्छा दिखेगा, आपको ज्यादा मार्क्स मिलेंगे। तो जब आपका सेक्शन डी जहां से स्टार्ट हो रहा है, यहां से आपको अपने आंसर्स में एक इंट्रोडक्शन भी देना है। हाईलाइट्स तो सभी में करने थे, यहाँ भी करने हैं। फ्लो चार्ट्स बनानी है। ठीक है, एग्जाम्पल्स पहले भी यूज कर रहे थे, यहाँ पर भी करेंगे। जहां भी लगता है किसी तरीके का आ, मतलब आप डायग्राम बना सकते हो, किसी तरीके का ग्राफ बन सकता है, तो वो भी आप बनाओ। ठीक है, इन आंसर्स में, क्योंकि ये long answer type one and type two questions हैं, तो इसमें आपके पास में मतलब जो है थोड़ी सी ऑटोनॉमी होती है कि आप ये चीजें कर सकते हो। क्लियर? इंट्रोडक्शन, ये सारा मेन पार्ट और इसके अंदर ये सब कुछ इंक्लूड करेंगे। सेक्शन ई जब लिखेंगे तब कंक्लूजन भी करेंगे। यहाँ पर नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, 120 वर्ड्स में मेन पार्ट पर ज्यादा फोकस करो, नहीं तो आप लोग बोलो कि मैम ने इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन सिखाया तो पहले उसी को लिख लिया पूरा, ऐसा नहीं करना। ठीक है, अंडरस्टूड? ओके, अब पहले हमने रोल्स के बारे में बता दिया कि जो रोल्स होते हैं वो क्या होते हैं, डिफाइंड एक्सपेक्टेशंस। हर एक पर्सन का एक अपना रोल होता है इस पूरे ग्रुप के अंदर, तो उसको वो रोल्स जो है परफॉर्म करने हैं। या पूरे ग्रुप के अंदर ही कुछ ऐसी चीजें होती हैं कि इंडिविजुअल से एक्सपेक्टेड होता है कि इस पर्टिकुलर सिचुएशन में आपको कुछ इस तरीके से बिहेव करना है या जो भी, तो that these are the roles. Then होते हैं नॉर्म्स। नॉर्म्स होते हैं अनरिटन रूल्स भी बोल सकते हो, या ऐसी चीज़ें जिसे uh, बताने की ज़रूरत नहीं है, अनस्पोकन रूल्स जिसे बोला जाता है कि आप अगर एक ग्रुप का पार्ट हो तो आपको इन चीज़ों को फॉलो करना ही करना है, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल देती हूँ मैं आपको, जस्ट एक, एक एग्जाम्पल कि जैसे इंडियन क्रिकेट टीम है, एक एग्जांपल दे रही हूँ। Team is a specific kind of group, वो ग्रुप्स के अंदर नहीं आता, पर मैं आपको एग्जांपल देने के लिए समझा रही हूँ, यहाँ लिखना नहीं पर बता रही हूँ कि जैसे क्रिकेट टीम है तो उनका एक ये नॉर्म है कि सभी के सभी ब्लू जर्सी ही पहनेंगे, है ना। तो ये उनका नॉर्म है, ये बोला नहीं जाएगा, ये चीज़ अंडरस्टूड है कि ये काम आपको करना ही करना है, क्लियर है ना। तो ये नॉर्म्स होते हैं। स्टेटस क्या एक चीज़ होती है कि हर एक ग्रुप के अंदर आपका एक स्टेटस होगा, है ना। जैसे कि यहाँ पर आप किसी ग्रुप का पार्ट हो तो उस ग्रुप में आपका क्या स्टेटस है, आपकी क्या पोजीशन है, आपके रोल्स तो बता दिए, आपकी पोजीशन आपकी स्टेटस भी बताई जाएगी। ये रोल्स, सॉरी, ये स्टेटस या तो एस्क्राइब्ड होंगे या तो अचीव्ड होंगे। एस्क्राइब्ड का मतलब क्या कि आपको सीनियॉरिटी की वजह से दिए गए, sorry, this given may be because of one seniority, person has achieved status because of expertise and hard work. Ascribed का मतलब वन सीनियॉरिटी नहीं होता, बट ये होता है कि वो चीज़ें आपके अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट हैं, बाय बर्थ हैं, ठीक है, तो इसलिए आपको ये चीज़ दी गई। अचीव्ड का मतलब होता है आपने अपने हार्डवर्क के थ्रू उसको अचीव किया हुआ है, क्लियर। कोहेसिवनेस, कोहेसिवनेस का मतलब होता है टुगेदरनेस, कि अगर आप किसी ग्रुप का हिस्सा हो तो हमेशा उसके अंदर एकजुटता बनी रहेगी, हमेशा सभी के सभी जो हैं साथ में रहेंगे, बाइंडिंग रहेंगे, म्यूचुअल अट्रैक्शन रहेगा सभी के बीच में, तो वो कोहेसिवनेस होती है। जितना ज़्यादा ग्रुप कोहेसिव होता है उतना ज़्यादा उसके अंदर जो है मतलब ट्रस्ट बिल्डअप बोल सकते हैं कि ये चीज़ें रहती हैं। और साथ ही साथ में ग्रुप मेंबर्स जो हैं वो थिंकिंग, फीलिंग, एक सोशल यूनिट की तरह काम करते हैं, आइसोलेटेड इंडिविजुअल्स नहीं रहते। तो जितने भी मेंबर्स होंगे हाईली कोहेसिव ग्रुप के, वो मतलब उनके अंदर ग्रेटर डिजायर होगा ग्रुप में रहने का एज कंपेयर टू दोज जहाँ पे लो कोहेसिवनेस रहती है। तो these are the four elements of a group structure that you must know और आपको अपने आंसर में एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर 28 का और part, explain the determinants of competition and cooperation. Competition और कॉपरेशन के डिटर्मिनेंट्स आपको एक्सप्लेन करने हैं, ठीक है। देखो, the determinants of competition and cooperation are as follows. Uh, either competing और either cooperating, तो इसके कुछ डिटर्मिनेंट्स होते हैं। जैसे सबसे पहला है reward structure. Psychologist believe that whether people will cooperate और compete will depend on the reward structure. Psychologist ये बिलीव करते थे कि चाहे लोग एक दूसरे के साथ में कंपटीशन करें या चाहे कॉपरेशन करें, एक रिवॉर्ड स्ट्रक्चर जरूर होता है। अगर आप कॉपरेशन कर रहे हो, कोऑपरेटिव रिवॉर्ड स्ट्रक्चर जो है वो प्रमोट करता है इंटरडिपेंडेंस को, हर एक बेनिफिशियरी जो है रिवॉर्ड का, ये reward is possibly only if all contribute. Competitive reward structure one in which one get a reward only if others do not get it. Cooperative के अंदर क्या होता है कि रिवॉर्ड अगर मिल रहा है तो जितने लोगों ने साथ में मिलकर काम किया है सबको मिलेगा। कॉम्पिटिटिव में ऐसा होता है कि उनमें से कोई एक ही जीतेगा तो रिवॉर्ड उसके पास में जाएगा, बट रिवॉर्ड जो है वो रहेगा, चाहे कॉम्पिटिशन हो चाहे कॉपरेशन हो। जैसे मान लो आपने कोई ग्रुप में रह के काम किया तो आपको उसके लिए आपकी पूरी टीम को रिवॉर्ड दिया जाएगा, लेकिन क्लास में एग्जाम्स में सभी के बीच में कंपटीशन था लेकिन आपने टॉप किया तो उसके लिए आपको रिवॉर्ड दिया जाएगा। तो रिवॉर्ड स्ट्रक्चर तो रहेगा। नेक्स्ट है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। इसमें क्या होता है, so when there is a good interpersonal communication then cooperation is the likely consequence. अगर uh, जितने भी मेंबर्स हैं ग्रुप के अंदर या जो भी लोग साथ में मिलकर काम कर रहे हैं, अगर उनके बीच में कम्युनिकेशन बहुत अच्छे से है तो कोऑपरेशन जो है वो बना रहेगा। Communication facilitates interaction and discussion. As a result जो ग्रुप के मेंबर्स होंगे वो एक दूसरे को कन्विंस करेंगे अपनी बातों को लेके और उनके बीच में कोऑपरेशन बना रहेगा। तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन इंपॉर्टेंट होता है। रेसिप्रोसिटी, रेसिप्रोसिटी का मतलब क्या होता है, people feel obliged to return what they get. मतलब आप अगर किसी ग्रुप का पार्ट थे या आप किसी का किसी के साथ में थे तो आपको उनने जो चीज़ दी है आपको भी उस चीज़ को रिटर्न करना होता है, like you are obliged to return what you have got. तो इनिशियल कॉपरेशन जो है वो और ज़्यादा कॉपरेशन को एंकरेज करेगी, कॉम्पिटिशन और ज़्यादा कॉम्पिटिशन को प्रवोक करता है। तो रेसिप्रोसिटी में ये चीज़ होती है। अगर आपको कोई हेल्प कर रहा है तो you feel like इसने मुझे हेल्प करा है तो मैं भी इसकी हेल्प करूंगा। ऑन the other hand अगर आपको कोई हेल्प करने से रिफ्यूज करे तो ये कॉपरेशन है फर्स्ट केस। सेकंड केस, अगर आपको कोई हेल्प करने से रिफ्यूज कर रहा है तो जब आपको हेल्प की ज़रूरत थी तो यू, आ, मतलब आपके अंदर भी ये चीज़ आ जाएगी अगली बार ये मुझसे हेल्प मांगेगा तो मैं भी इसकी हेल्प नहीं करूंगा। तो this is a kind of competition. तो कॉपरेशन और कॉम्पिटिशन के ये सारे एलिमेंट्स या ये सारे फीचर्स होते हैं। क्लियर? कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है, तो ये यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है ना। Question number 29, describe any four behavioural techniques used by therapist. Therapist चार तरह की बिहेवियरल टेक्निक्स को यूज करते हैं, आपको उसको डिस्क्राइब करना है। देखो, a range of techniques is available for changing behaviour. बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं किसी के बिहेवियर को चेंज करने की। जो प्रिंसिपल्स होते हैं इन टेक्निक्स के वो या तो ऐसे होते हैं कि आपको अराउजल लेवल क्लाइंट के अंदर कम कर देना है, आपको उसके बिहेवियर को क्लासिकल कंडीशनिंग या ऑपरेंट कंडीशनिंग के थ्रू कम कर देना है या चेंज कर देना है, और इस तरीके से बहुत सारी टेक्निक्स यूज होती हैं। But here are some of the specific techniques that are used by the therapist. Number one, persons with behavioral problems can be given a token as a reward every time a wanted behavior occurs.
Tokens are collected and exchanged for a reward such as an outing for the patient or a treat for the child. So this is known as what? Token economy. देखो जो टोकन इकोनॉमी होती है उसके अंदर क्या होता है कि हर बार जब भी हम चाहते हैं कि जो भी हमारा पर्सन है, जो भी हमारा टारगेट है, वो इस तरह से बिहेव करे, और जब भी वो ऐसा बिहेव करता है तो हम उसको एक तरीके का रिवॉर्ड प्रोवाइड करते हैं। इसको क्या बोलेंगे? Token economy. फिर ये टोकन्स को कलेक्ट किया जाता है और रिवॉर्ड के साथ में एक्सचेंज किया जाता है, मतलब उसको एक टोकन प्रोवाइड करेंगे और फिर उसको वो सारे टोकन मिला के एक रिवॉर्ड देंगे, तो जिसकी वजह से उसको एक तरीके का रीइंफोर्समेंट मिलेगा, ठीक है। दूसरी चीज है रेसिप्रोकल इनहिबिशन ऑपरेट्स here, मतलब प्रिंसिपल ऑफ रेसिप्रोकल इनहिबिशन। इसमें क्या होता है, presence of two mutually opposing forces at the same time inhibits the weaker force. Thus, the relaxation response is first built up and mildly anxiety provoking scene is imagined and the anxiety is overcome by the relaxation. मतलब कि दो अपोजिंग फोर्सेस लेकर आते हैं, एक जो कि बड़ी नेगेटिव है, एक जो कि बड़ी पॉजिटिव है, लेकिन जो, अ, रिलैक्सेशन वाली होती है ना उसको पहले लेकर आते हैं, फिर हल्का सा एंग्जाइटी वाले को, फिर वापस से कौन सा रिलैक्सेशन फोर्स को। तो मतलब ये होता है यहाँ पे कि क्लाइंट को टॉलरेट करवाया जाता है कि आप एग्रेसिव और रिलैक्स्ड दोनों ही सिचुएशन को आप फेस करो और बाद में उसको रिलैक्स्ड स्टेट में लेकर आया जाता है। देन मॉडलिंग, मॉडलिंग एक ऐसा प्रोसीजर है जहां पर क्लाइंट जो है वो किसी सर्टेन वे में बिहेव करना स्टार्ट करता है, उसके लिए एक रोल मॉडल बना दिया जाता है। इसे विशेरियस लर्निंग भी बोला जाता है, हमने लर्निंग में पढ़ा हुआ है क्लास इलेवेंथ में। Then you have positive reinforcement. Positive reinforcement कब होता है? डेफिशिट को बढ़ाने के लिए। जैसे for example if a child does not do homework regularly, तो positive reinforcement may be used by the child's mother by preparing the child's favourite dish whenever he or she does homework at a appointed time. वही रीइंफोर्समेंट वाली चीज़ कि जैसे मान लो कोई बच्चा है होमवर्क नहीं करता, अब उसकी मम्मी बड़ी परेशान है, तो उसकी मम्मी ने बोला अगर तुम होमवर्क करोगे तो मैं तुमको तुम्हारी फेवरेट डिश बना के दूंगी, ठीक है। तो ये एक तरीके का पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट है। इसके थ्रू क्या होगा कि उसका बिहेवियर जो है डूइंग होमवर्क का, उसमें हमको, अ, एक टाइम के बाद में इंक्रीज दिखने लगेगा, मतलब बिहेवियर चेंज होगा। बट यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो बिहेवियर हमको नहीं चाहिए उस बिहेवियर को कम करने की कोशिश कर रहे हैं पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट के थ्रू। क्लियर? सो ये सारे पॉइंट्स हैं जो हमको अपने आंसर में लिखना है। फोर मार्क्स के हैं, फोर मार्क, फोर पॉइंट्स भी अगर आप लिखते हो एलेबोरेटेड तो भी चलेगा। Okay, question number thirty, with the help of examples explain different types of stress. Different types of stress होते हैं, इसको आपको एक्सप्लेन करना है एग्जाम्पल्स के साथ में। तो वही है कि थोड़ा सा पहले स्ट्रेस के बारे में बता दिया, फिर बताया कि कितने तरह के स्ट्रेस होते हैं। तो देखो, एक होता है फिजिकल एनवायरमेंटल, एक होता है साइकोलॉजिकल, एक होता है सोशल।
अगर हम बात करें फिजिकल एनवायरमेंटल स्ट्रेस की, तो इसमें क्या हो रहा है कि physical stresses are demands that change the state of our body. Like we feel strained when we overexert ourselves physically, like lack of nutritious diet, suffer an injury or fail to get enough sleep. Physical stress हमको तब होता है जब हम अपनी बॉडी को, ठीक है, जब हम अपनी बॉडी के स्टेट को चेंज कर देते हैं। जैसे अभी आप आठ घंटे सो रहे थे, आप स्ट्रेस की वजह से तीन ही घंटे सो पा रहे हो, है ना, या सो ही नहीं पा रहे हो। आ, आपको कोई इंजरी हो गई थी, आपने अपनी डाइट में चेंज कर दिया है, पहले आप न्यूट्रिशियस डाइट लेते थे, अब आप बिल्कुल थोड़ा बहुत खा लेते हो कि हाँ बस पेट भर जाए, ठीक है। इन्वायरमेंटल स्ट्रेसेस भी एस्पेक्ट्स होते हैं हमारी सराउंडिंग्स से रिलेटेड। यहाँ पे कुछ अनअवॉइडेबल चीज़ें, जैसे एयर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रही है, क्राउडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, नॉइज़ बहुत ज़्यादा हो रही है, heat of summer, winter cold, ये सारी चीज़ें होती हैं जो स्ट्रेस लेवल को बढ़ा देती हैं, ठीक है। तो another group of environmental stresses क्या है, जैसे कोई कैटास्ट्रॉफिक इवेंट हो गया, जैसे कोई अर्थक्वेक आ गया, कोई सुनामी आ गई, ऐसी चीज़ों को देखा तो उसकी वजह से स्ट्रेस हम फील कर रहे हैं, ठीक है। तो फिजिकल और एनवायरमेंटल स्ट्रेस फर्स्ट टाइप होता है। Then second is your psychological stress. इसमें क्या होता है, we generate ourselves in our minds. ऐसे स्ट्रेस जिन्हें हम अपने माइंड में जनरेट कर लेते हैं खुद से, ठीक है। ये पर्सनल और यूनिक होते हैं किसी पर्सन को लेके। कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं जैसे फ्रस्ट्रेशन, कॉन्फ्लिक्ट, इंटरनल या सोशल प्रेशर। किसी तरीके का इंटरनल या सोशल प्रेशर आपको है, कोई फ्रस्ट्रेशन आपको है, कोई आपके गोल्स थे जिन्हें आप अचीव नहीं कर पा रहे हो, आपके अंदर ही अंदर कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, आपको आपके अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे, एक एग्जाम्पल ले लो, तो उसको लेके हम इतना ज़्यादा टेंशन टेंशन लेने लग जाते हैं, इतनी सारी चीज़ें होने लग जाती हैं कि एक मतलब स्ट्रेस हम खुद से अपने माइंड में क्रिएट कर लेते हैं। Frustration results from the blocking of needs and motives by something or someone that hinders us from our, uh, from achieving our desired goal. जब हम किसी गोल को अचीव नहीं कर पाते हैं और हमारे मोटिव्स, हमारी नीड्स ब्लॉक हो जाती हैं, तब फ्रस्ट्रेशन होती है। कॉन्फ्लिक्ट तब होता है जब हमारे दो तीन मोटिव्स हैं और हम एक भी फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। सोशल प्रेशर हमारे आसपास के लोग ही लेकर आते हैं, ठीक है, तो ये साइकोलॉजिकल हो गया। सोशल इवेंट्स, जैसे फैमिली में किसी की डेथ हो गई या कोई बहुत लंबे समय से बीमार है, strained relationship, trouble with neighbours, ये कुछ सोशल स्ट्रेस के एग्जाम्पल्स हैं। यहाँ पे जो स्ट्रेस है वो पर्सन टू पर्सन डिफर करता है। जैसे अटेंडिंग पार्टीज में भी स्ट्रेसफुल फॉर अ पर्सन जिसको अकेले रहना पसंद है, ठीक है, या आउटगोइंग पर्सन में find staying at home in the evening stress, in the evening stressful, clear. तो ये कुछ सोशल इवेंट्स के एग्जाम्पल हैं। लिख पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है ना, सिंपल सा है बहुत। Okay, now you have question number 31 and this is the last question of section D. Explain the socio-cultural model of abnormality. Abnormality का socio-cultural model आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। देखो, समझो आराम से। सोशो कल्चरल फैक्टर्स जैसे कि war, violence, group prejudice, discrimination, economic और employment problems, rapid social change, ये सारी चीजें मिलके, ठीक है, ये सारी चीजें मिलके put stress on most of us and can also lead to psychological problems in some individuals. ये सारी चीजें मिलके हमारे ऊपर बहुत सारा स्ट्रेस एक तरीके से रख देती हैं, ठीक है, और धीरे-धीरे करके ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स में कन्वर्ट हो जाती हैं। According to socio cultural model, abnormal behavior is best understood in the light of social and cultural forces. हम बोलते हैं ना कि एबनॉर्मल बिहेवियर हमको देखने को मिल रहा है। एबनॉर्मल बिहेवियर हमको क्यों देखने को मिलता है? क्योंकि किसी तरीके का सोशल या कल्चरल इन्फ्लुएंस है इंडिविजुअल के ऊपर, जिसकी वजह से उसको स्ट्रेस हो रहा है, ठीक है। As behavior is shaped by societal factors, factors such as family structure, communication, social network, social conditions and societal labels and roles become more important. क्योंकि जो हमारा बिहेवियर है उसमें सोसाइटी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, और ये हमको किसने बताया है? एरिक फ्रॉम ने। हमने इनके बारे में इसी पेपर के अंदर भी डिस्कस किया है। तो इन्होंने हमको बताया कि जैसे हमारी पर्सनालिटी डेवलप हो रही है, पर्सनालिटी के अंदर आपके एटीट्यूड, ये सारी चीजें आती है, तो कहीं ना कहीं सोसाइटी उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। सेम चीज हमारे बिहेवियर के साथ में हो रही है, हमारा जो बिहेवियर शेप हो रहा है सोसाइटी उसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। ये मैं आपको इसलिए समझा रही हूँ क्योंकि आपको इसी तरीके से अपने आंसर में एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो ये हमने बताया कि ये सारे फैक्टर्स होते हैं। इसी के साथ साथ में कुछ फैमिली सिस्टम्स होते हैं जहां पर एबनॉर्मल फंक्शनिंग हो रही है इंडिविजुअल मेंबर्स की, तो इस वजह से भी जो है मतलब over involve in each other's activities, thoughts, feelings, इसकी वजह से भी क्या होता है कि जो एबनॉर्मेलिटी है या एबनॉर्मल बिहेवियर जो है वो हमको देखने को मिलता है। Now children from this kind of family may have difficulty in becoming independent in life. अब ऐसी फैमिली से जो बच्चे आते हैं जनरली वो इंडिपेंडेंट अपनी लाइफ में जल्दी नहीं बन पाते, या बनते भी हैं तो बहुत डिफिकल्टीज होती हैं। Broader social networks in which people operate include their social and professional relationships. Studies have shown that people who are isolated and lack social support, that is strong and fulfilling interpersonal relationships in their lives, are likely to become more depressed and remain depressed longer than those who have good friendship. तो स्टडीज क्या बताती हैं कि जो लोग आइसोलेटेड रहते हैं, ज़्यादा लोगों से बात नहीं करते हैं और बहुत ही उनके अंदर एक स्ट्रांग और फुलफिलिंग इंटरपर्सनल रिलेशनशिप होती है, ठीक है, तो अपनी लाइफ्स में तो जनरली वो ज़्यादा डिप्रेस्ड होते हैं एज कंपेयर टू दोज जो जिनके फ्रेंड्स वगैरह होते हैं, ज़्यादा अच्छी फ्रेंडशिप होती है।
Socio cultural theorist ये बिलीव करते हैं कि एबनॉर्मल फंक्शनिंग सोसाइटल लेबल्स की वजह से, रूल्स की वजह से लोगों को ट्रबल में डाल देता है और कहीं ना कहीं यही चीज़ें जब पीपल इन नॉर्म्स को ब्रेक करते हैं तो सोसाइटी उनको डेविएंट या मेंटली इल बोलने लग जाती है कि इसके तो कुछ समझ में नहीं आता, ये तो पागल है, इस तरीके से। तो ये कुछ लेबल्स होते हैं जो स्टिक कर जाते हैं उस पर्सन की पर्सनालिटी को लेके और उसको क्रेजी कर देते हैं ना, और फिर वो जो है सिक हो जाता है और इस तरीके से उसको स्ट्रेस वाली चीज़ें होने लग जाती हैं। तो ये पूरा आपको एक्सप्लेन करना है। यहाँ पर मैंने पैराग्राफ के फॉर्म में लिखा था, आप इसको कोशिश करना पॉइंट्स में लिखो, है ना, और साथ ही साथ में हाईलाइट करो। यहाँ पर आपको पैराग्राफ के फॉर्म में दिख रहा था, आप कोशिश करना उसको पॉइंट्स में लिखने की, ठीक है, ओके। और part of your question number 31, discuss the various types of conduct disorders. Conduct disorders को आपको एक्सप्लेन करना है। देखो, the disorders included under this category are oppositional defiant disorder या defiant disorder, conduct disorder and others. Children with oppositional defiant disorder display age inappropriate amounts of stubbornness या irritable, defiant, disobedient and behave in a hostile manner. देखो, जो आपके डिसऑर्डर्स होते हैं, ठीक है, उनमें एक कैटेगरी है oppositional defiant disorder, conduct disorder और बाकी की। जिन बच्चों के अंदर आपको ODD that is oppositional defiant disorder देखने को मिलता है, वो कहीं ना कहीं उनके अंदर स्टबॉर्ननेस आ जाती है, मतलब बहुत ही जिद्दी हो जाते हैं, इरिटेबल हो जाते हैं, डिफाइंड हो जाते हैं चीज़ों को लेकर, डिसोबीडिएंट हो जाते हैं और हॉस्टाइल मैनर में बिहेव करते हैं। जिन भी बच्चों को ओडीडी होता है, they do not see themselves as angry, oppositional, मतलब उनको ऐसा लगता है वो सही कर रहे हैं, वो कहाँ गुस्सा कर रहे हैं, वो कहाँ किसी के अगेंस्ट में जा रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए सिम्टम्स जो हैं डिसऑर्डर के वो प्रॉब्लमेटिक और हो जाते हैं इंटरेक्शंस वगैरह के साथ में। And the terms conduct disorder and anti social behaviour refer to inappropriate actions and attitudes that violate family expectations, societal norms and the personal or property rights of others. तो जो हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है conduct disorders, various types of conduct disorder हमको बताने हैं। कंडक्ट डिसऑर्डर का मतलब होता है एंटी सोशल बिहेवियर, मतलब जहां पर आप सोसाइटी के अगेंस्ट जाके अपनी एज इनअप्रोप्रिएट वे में एक्ट कर रहे हो और साथ ही साथ में अपनी फैमिली के एक्सपेक्टेशन, सोसाइटी के नॉर्म्स, इवन अपने पर्सनल प्रॉपर्टी राइट्स को भी वायलेट कर रहे हो। इसे कहा जाता है कंडक्ट डिसऑर्डर। क्या कहा जाता है इसे? Conduct disorder. अब जो बिहेवियर्स होते हैं जो कि कंडक्ट डिसऑर्डर्स में होते हैं, दे इंक्लूड अग्रेसिव एक्शंस, जिसकी वजह से आप खुद को या एनिमल्स को हार्म प्रोवाइड करते हो। Non aggressive conduct causes property damage, major deceitfulness और थेफ्ट, सीरियस रूल वायलेशंस। जो भी बच्चे होते हैं जिनके अंदर different types of aggressive behaviour दिखता है, जैसे verbal aggression, physical aggression, hostile aggression, proactive aggression, dominating and bullying others without provocation, etcetera etcetera. तो इस तरह के कंडक्ट डिसऑर्डर के अंदर ये सारी चीज़ें होती हैं। इसके थोड़े से टाइप्स उन्होंने बोले हैं, वो आपको डिटेल में थोड़ा सा थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन करना है।
क्लियर? अब मुझे ये बात बताओ, section A, section B, section C और सेक्शन डी, फोर सेक्शंस हमने आंसर कर लिए हैं। यहां तक कोई डाउट आया है? कोई चीज़ ऐसी है जो समझ में नहीं आई कि आंसर कैसे लिखना है, कौन सा पॉइंट ऐड करूं, या पढ़ने में कोई दिक्कत आ रही है, एग्जाम में कोई, एग्जाम को लेके कोई दिक्कत आ रही है, या पेपर सॉल्व करते टाइम पे कोई दिक्कत आ रही है, तो मुझसे पूछो कमेंट सेक्शन में, ठीक है। आपके सारे डाउट्स को मैं आंसर करूंगी। जो भी चीज़ आप पूछना चाहते हो, जो भी आप शेयर भी करना चाहते हो, कुछ आप शेयर भी करना चाहते हो आप वो भी कर सकते हो, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। So, uh, that is all about our four sections. मैंने आपको बताया कितने मार्क्स हैं, कितने वर्ड लिमिट्स के हैं, कितना कितना आपको लिखना है। Here comes question number 32 and section E. Section E में सिर्फ एक क्वेश्चन आपसे पूछेंगे, पर आप मोटिव समझ रहे हो सिर्फ एक क्वेश्चन का, सिर्फ एक क्वेश्चन है, 6 मार्क्स का क्वेश्चन है और वर्ड लिमिट कितनी है, 200 वर्ड्स। आपको इस क्वेश्चन को आंसर करना है 200 वर्ड्स में। मतलब सबसे ज्यादा वर्ड लिमिट कहाँ है, सेक्शन ई में है। सबसे ज्यादा, अ, मार्क्स किसमें है, सेक्शन ई में है। सबसे ज्यादा एक्सपेक्टेशन किसमें है, सेक्शन ई में है। मतलब वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप थोड़ा सा डिटेल में डिस्क्राइब करते हुए अपने आंसर को एक्सप्लेन करो। एक बड़ा आंसर है बट उसको अच्छे से लिखो, सारे कुछ बताओ जो भी आपको अभी तक आता है, आपने पढ़ा हुआ है। क्लियर? तो ये चीज ध्यान रखना। पर ये भी ध्यान रखना कि वर्ड लिमिट 200 है, लिखते लिखते 250, 300 वर्ड लिमिट पे मत पहुंच जाना। आप जाओगे थोड़ा ऊपर आप जाओगे चलता है 220, 230 इतना भी चलता है, but not more than this. आप जनरल इंस्ट्रक्शंस रीड करोगे उसमें साफ लिखा है word limit should not exceed 200 words, बल्कि मैं तो बोल रही हूँ ठीक है 10-20 वर्ड ऊपर जाएंगे तो चलेगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि वर्ड लिमिट में रहना है, उतने में ही आंसर को लिखना है। तो जब क्वेश्चन मुझसे पूरा फुल लेंथ पूछा जाएगा और वर्ड लिमिट में मुझे बांध दिया है तो मैं क्या करूंगी, मैं फ्लो चार्ट्स बनाऊंगी, मैं डायग्राम बनाऊंगी, मैं इसके थ्रू अपने आंसर को एक्सप्लेन करूंगी ताकि कम शब्दों में ज्यादा चीजों को एक्सप्रेस कर पाऊं। तो आपको भी यही सेम चीज करनी है, ठीक है। इस तरीके से सेक्शन ई को हमको क्या करना है, आंसर करना है। चॉइस आपको मिलेगी तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा नहीं कि एक ही क्वेश्चन आएगा तो कौन सा क्वेश्चन आ सकता है। चॉइस मिलेगी, आप चॉइस कर सकते हो, बट आंसर एक ही क्वेश्चन को करना है। टाइम लिमिट को ध्यान में रखते हुए अच्छे से। Okay, let's have our questions. How does the trait approach conceptualize the notion of personality? Discuss any two theories in detail. पहले क्वेश्चन को समझो। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जो ट्रेट अप्रोच होते हैं वो पर्सनालिटी के नोशन को कैसे कंसेप्चुअलाइज करते हैं। तो थोड़ा सा ट्रेट अप्रोच बताएंगे और इसी ट्रेट अप्रोच के अंदर पर्सनालिटी की बात को भी डिस्कस करेंगे थोड़ा सा। ये आपके आंसर का फर्स्ट पार्ट होगा। इसको आपको करना है 50 वर्ड्स में मान लो।
कितने में? 50 वर्ड्स में, ठीक है। इसके बाद उन्होंने बोला कोई दो थ्योरीज को डिटेल में एक्सप्लेन करो। अब जो भी दो थ्योरीज हैं, एक को आप आंसर करोगे 70-80 वर्ड्स में, एक को आंसर करोगे 70-80 वर्ड्स में, ठीक है। तो इस तरीके से हम अपने क्वेश्चन के आंसर को कंप्लीट करेंगे। यही हमारा इंट्रोडक्शन होगा, ट्रेट अप्रोच और पर्सनालिटी, यही हमारा इंट्रोडक्शन होगा, ये हमारा मेन पार्ट होगा। कोशिश करो इसमें फ्लो चार्ट्स बनाओ और फाइनली एक कंक्लूजन 10 से 15 वर्ड्स का, दैट्स इट। ये है सेक्शन ई का फुल आंसर लिखने का तरीका। अब आंसर कैसे लिखना है वो देख लेते हैं, ठीक है। देखो, the trait approach focuses on the specific psychological attributes along which individuals tend to differ in consistent and stable ways. Trait approach जो है वो फोकस करता है स्पेसिफिक साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स के ऊपर, जिसके थ्रू इंडिविजुअल्स जो हैं वो कंसिस्टेंट या स्टेबल वेज में एक दूसरे से डिफर करते हैं। A trait is considered as a relatively enduring attribute or quality on which one individual differs from another. एक ट्रेट जो है वो ये होता है कि इस पर्सन के अंदर ये पर्सनालिटी ट्रेट्स हैं, इस पर्सन के अंदर ये पर्सनालिटी ट्रेट्स हैं, तो जो दिखाता है कि एक पर्सन दूसरे पर्सन से कैसे अलग है on the basis of personality. ये थोड़ा इंट्रोडक्शन हमने बताया। Now they include a range of possible behaviours that are activated according to the demands of the situation. इसके अंदर कुछ रेंज ऑफ पॉसिबल बिहेवियर्स होते हैं जो सिचुएशन की डिमांड के अकॉर्डिंग एक्टिवेट हो जाते हैं, जैसे कि traits are relatively stable over time, they are generally consistent across situations, their strengths and combinations vary across individuals leading to individual differences in personality. पढ़ा हुआ है सब, थोड़ा सा उसका यहाँ पर इंट्रोडक्टरी पार्ट हम बताएंगे। अब उनने बोला दो थ्योरीज बताओ, तो पहली थ्योरी है एल्पोर्ट्स ट्रेट थ्योरी। ट्रेट थ्योरीज में पहली है एल्पोर्ट्स ट्रेट थ्योरी, इसको यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे। Second you have is Cattell personality factors, ठीक है, कैटल पर्सनालिटी फैक्टर्स, इसको एक्सप्लेन करेंगे। इस तरीके से पूरी थ्योरीज को आपको एक्सप्लेन करना है। मैं थोड़ा थोड़ा आपको बताती हूँ, ठीक है, कैसे कैसे लिखना है, क्या क्या करना है। अब जैसे एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, देखो यहाँ पे, इफ मान लो ये आपकी नोटबुक है, okay, this is your notebook. अब मैं थोड़ी सी नोटबुक अच्छे से बना देती हूँ आपकी, है ना, ड्रॉ कर देती हूँ। मान लो ये आपकी क्या है, नोटबुक है। अब आपको इसमें कैसे आंसर लिखना है, देखो जैसे यही आंसर हमने स्टार्ट किया। सबसे पहले हमने लिखा the पर्सनालिटी ट्रेट्स या ट्रेट्स, ठीक है, जो भी आपकी हेडिंग रहेगी, जो भी टॉपिक आया वो आपने लिखा, इसको आपने किया अंडरलाइन और फिर आपने अपना इंट्रोडक्शन लिखा, ठीक है। ये आपका इंट्रोडक्शन चल रहा है। आपने थोड़ा और उसके पॉइंट्स वगैरह बताए, जैसे अभी हमने वन टू थ्री बताए, तो ये आपने वन टू थ्री यहाँ पे लिख दिया है। This is one, this is second, this is your third one. इसके बाद में जस्ट आफ्टर अ लाइन आपने लिखा कि the two theories, the two theories. अब वो कौन कौन सी हैं दो थ्योरीज, तो जस्ट डू दिस, ठीक है। यहां पे एक बॉक्स बनाया, उसमें लिखा एल्पोर्ट्स थ्योरी, ठीक है, मैं ऐसी शॉर्ट में लिख दे रही हूँ, आपने इसको पूरा कंप्लीट किया। एक बॉक्स यहाँ पे लिखा बनाया and just Cattell theory of personality. Okay, now just you have to do, लिखो यहाँ पे एल्पोर्ट्स थ्योरी ऑफ पर्सनालिटी, इसको करो अंडरलाइन और इसको पूरा पॉइंट वाइज एक्सप्लेन करो, ठीक है। इसके बाद में सेम लिखा Cattell theory of personality capital letters में, फिर उसको पूरा एक्सप्लेन किया। बीच में कहीं फ्लो चार्ट हमारी बनेगी तो वो मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाना है, क्या करना है। ये मैं आपको तरीके बता रही हूँ कि अपने आंसर्स को किस तरह से हमको लिखना चाहिए, ठीक है, जो कि एक स्टैंडर्ड वे होना चाहिए आपके आंसर्स में। Okay, now let's have a look at Allport's theory और Allport's trait theory. Gordon Allport is considered the pioneer of trait approach. He proposed that individuals process a number of traits which are dynamic in nature. Allport, जो गॉर्डन एल्पोर्ट हैं, वो ट्रेट अप्रोच के पायनियर हैं। ये बताते हैं कि इंडिविजुअल्स के अंदर नंबर ऑफ ट्रेट्स होते हैं जो नेचर में कैसे हैं, डायनेमिक, ठीक है। इंडिविजुअल के अंदर बहुत सारे ट्रेट अप्रोच होते हैं जो कि डायनेमिक होते हैं। वो बोलते हैं कि ये जो ट्रेट्स होते हैं ये डिटरमाइन करते हैं कि एक इंडिविजुअल डिफरेंट सिचुएशन में सिमिलर प्लान्स के साथ में किस तरह से बिहेव करने वाला है। तो the trait integrate stimuli and responses which otherwise look dissimilar. तो एल्पोर्ट क्या करते हैं, ही आर्ग्यूड कि जो words people use to describe themselves and others provide a basis of understanding of human personality. जैसे कि कोई पर्सन अपने आप को या किसी दूसरे को एक्सप्लेन uh, करने के लिए किस तरह के वर्ड्स यूज करता है, कहीं ना कहीं वो उसकी पर्सनालिटी को दिखाता है। एल्पोर्ट इसी के बेसिस पे फिर कैटेगराइज करते हैं ट्रेट्स को कार्डिनल, सेंट्रल और सेकेंडरी। अब ये हमको मिल गया एक फ्लो चार्ट बनाने का तरीका। आपको लिखना नहीं है इसको, आपको बस ये करना है ट्रेट्स कैटेगरीज। ओके, अब आपको क्या करना है, जस्ट डू दिस. यहाँ पे आपको लिखना है कार्डिनल, ओके, यहाँ पे आपको लिखना है सेंट्रल और यहाँ पे आपको लिखना है सेकेंडरी। ये बन गया आपकी फ्लो चार्ट। अगर इनमें शॉर्ट पॉइंट्स हैं तो यहीं के यहीं आप उनके पॉइंट्स को लिख दो, ठीक है। तो वो हमने फ्लो चार्ट के थ्रू एक्सप्रेस कर दी अपनी चीज को, उसमें आपकी वर्ड लिमिट उतनी नहीं लगेगी, यहाँ पे आपकी वर्ड लिमिट कंज्यूम हो जाएगी और साथ ही साथ में आप उसको एक्सप्रेस भी कर पाओगे। तो कार्डिनल में बताया कि हाईली जनरलाइज्ड डिस्पोजिशंस होती हैं और ये इंडिकेट करती हैं goal around person entire life seems to revolve. जैसे महात्मा गांधी ने नॉन वायलेंस की बात करी, हिटलर ने नाजिज्म की बात करी, तो ये सारे कार्डिनल ट्रेट्स होते हैं जो एक पर्सन की पूरी लाइफ टाइम उसके सराउंडिंग में रिवॉल्व करते हैं। ये जो ट्रेट्स होते हैं ये एसोसिएट हो जाते हैं उस पर्सन के नाम के साथ में, जैसे Gandhian philosophy, Hitler, Hitlerian trait etcetera. तो ये अपने इफेक्ट में लेस परवेसिव होते हैं, but still quite generalized dispositions are called central trait. लेकिन जो और ज़्यादा जनरलाइज्ड डिस्पोजिशंस होती हैं वो सेंट्रल ट्रेट्स होते हैं, जैसे वार्म, सिंसियर, डिलीजेंट एक्सेट्रा। और इन्हें बहुत बार यूज़ किया जाता है टेस्टिमोनियल राइटिंग्स में, जॉब रिकमेंडेशंस में, ये सारा कुछ आप बताओगे। फिर आप सेकेंडरी ट्रेट्स पर आ जाओगे कि ये लीस्ट जनरलाइज्ड होती हैं, जैसे कि लाइक्स मैंगोज और प्रेफर एथनिक क्लोथ्स, तो ये सेकेंडरी ट्रेट्स हो जाती हैं, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे पूरा आपको वो ट्रेट्स के बारे में एक्सप्लेन करना है, थोड़ा थोड़ा करके पॉइंट्स में करना है। मैंने पैराग्राफ में लिखा है, आप पॉइंट्स में करोगे, okay. While Allport acknowledged the influence of situations on behavior, he held that way a person reacts to given situation depends on his or her traits, although people sharing the same traits might express them in different ways. फिर थोड़ा सा और उसको कि एलपोर्ट ने जो है ट्रेट्स को इंटरवीनिंग वेरिएबल्स में बताया कि ये स्टिमुलस सिचुएशन <coughs> और पर्सन के रिस्पॉन्स के बीच में अट्रैक्ट करते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, पूरा एक्सप्लेन किया। सेकंड आगे कैटल पर्सनालिटी ट्रेट्स के ऊपर। अब उन्होंने बताया कि जो रेमंड कैटल हैं उन्होंने एक कॉमन स्ट्रक्चर बताया है जिसके बेसिस पर लोग एक दूसरे से डिफर करते हैं। स्ट्रक्चर जो है that could be determined empirically and he tried to identify the primary traits from a huge array of descriptive adjectives found in language. He applied a statistical technique called factor analysis to discover the common structures. अब ये कॉमन स्ट्रक्चर को हम एम्पायरिकली भी डिटरमाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ में उन्होंने जो है कैसे प्राइमरी ट्रेट्स की बात करी, फिर उन्होंने बाद में जाके फैक्टर एनालिसिस के थ्रू 16 प्राइमरी या सोर्स ट्रेट्स की बात करी। तो ये सारा कुछ आपको इसके अंदर इंक्लूड करना है। Source traits are stable and considered as the building block of personality. Besides these, there are also a number of surface traits that result out of interaction of source traits. तो इसमें हम लिख सकते हैं कि जैसे हमने यहाँ पे लिखा Cattell's पर्सनैलिटी, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, है ना, फैक्टर्स। तो एक फैक्टर है आ, आपके primary traits, okay, and second one are your source traits. अब यहां पर थोड़ा सा प्राइमरी और सोर्स ट्रेट्स को डिस्क्राइब करेंगे। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं इतने में? ठीक है, तो ऐसे हमको बताना है कैटल का पर्सनालिटी फैक्टर्स, कुछ थोड़े पॉइंट्स और सोर्स ट्रेट्स, सोर्स ट्रेट्स के इसमें ऐड ऑन करेंगे कि कैटल ने सोर्स ट्रेट्स को डिस्क्राइब किया था in terms of opposing tendencies. उन्होंने एक टेस्ट डेवलप किया था that is 16 personality factor questionnaire, जिसको 16 पीएफ भी बोला जाता है for the assessment of personality. फिर इस टेस्ट को वाइडली साइकोलॉजिस्ट ने यूज किया। तो अब देखो इंट्रोडक्शन हो गया, दोनों थ्योरीज हमने बता दी। फिर आप एट लास्ट लिखोगे कि in psychology many psychologists have contributed a lot in the development or assessment of personality and they have uh, determined so many factors on the basis of which personality has been developed of a person. इस तरीके से कुछ करके आप थोड़ा सा कंक्लूड करोगे, ठीक है, बस दस से पंद्रह वर्ड्स में कर पाओगे, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो इस तरह से देखो आपको ये समझ में आया होगा कि जो हमारे सेक्शन ई का क्वेश्चन रहेगा, 32 क्वेश्चन जो हमारे रहेंगे, उसमें हमको पूरा डिटेल में डिस्क्राइब करना है। क्लियर? आई होप सो यहां तक कोई डाउट नहीं है। अब आपके क्वेश्चन नंबर 32 का और पार्ट आ रहा है, explain any four methods of behavioural analysis. Behavioural analysis के फोर मेथड्स आपको बताने हैं। तो सबसे पहले आप क्या बताओगे बिहेवियरल एनालिसिस के बारे में कि a person's behavior in a variety of situations can provide us with meaningful information about his or her personality. So observation of behavior serves as a behavior analysis. जैसे मान लो आप मेरे बिहेवियर को एसेस करना चाहते हो या मेरे बिहेवियर को आ, समझ के उससे मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन ड्राइव करके आप मेरी पर्सनालिटी के बारे में अंदाज़ा लगा सकते हो। तो अगर आप मेरे बिहेवियर को ऑब्जर्व कर रहे हो उसे ही बिहेवियर एनालिसिस कहा जाता है। An observer's, observer's report may contain data obtained from interview, observation, ratings, nomination, situational test. तो ये सारे जो है ऑब्जर्वर इनके थ्रू रिपोर्ट को ऑब्टेन कर सकता है। अब एक एक करके जैसे थोड़ा सा डिस्कस करें कि ऑब्जर्वेशन क्या होता है, तो ऑब्जर्वेशन एक मेथड होती है पर्सनालिटी असेसमेंट की, जहां पर आप क्या करते हो, आप ऑब्जर्वेशन uh, को यूज करते हो पर्सनालिटी असेसमेंट के लिए सोफिस्टिकेटेड प्रोसीजर के थ्रू, और इसे जनरली ट्रेंड पीपल ही कर सकते हैं, अनट्रेंड पीपल इसको कैरी आउट नहीं कर सकते हैं क्योंकि फिर उसमें बायस्ड व्यूज वगैरह आ जाते हैं। केयरफुल ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है ऑब्जर्वर को और उन गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए वो किसी की पर्सनालिटी या किसी के बिहेवियर को ऑब्जर्व कर रहा होता है। प्रोफेशनल uh, ट्रेनिंग जो है that is required for collection of useful data. Then इसके बाद में maturity of psychologist pre condition होती है, नहीं तो साइकोलॉजिस्ट उसके उसको ऑब्जर्व करके, जैसे मान लो आप मुझे ऑब्जर्व कर रहे हो और आपको मेरी पर्सनली कोई चीज़ पसंद नहीं आई तो आप उसमें अपना पर्सनल फैक्टर डाल सकते हो। लेकिन जब भी हमको किसी को ऑब्जर्व करना होता है तो हमको बायस्ड नहीं होना है, हमको न्यूट्रल रह के बस उसको ऑब्जर्व करना होता है। तो इसीलिए मैच्योरिटी होना, प्रोफेशनल ट्रेनिंग, ये सारी चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। Mere presence of the observer may contaminate the results. So as a stranger, the observer may influence the behavior of the person being observed and does not obtain good data. तो अगर ऑब्जर्वर uh, का प्रेजेंस रहेगा तो फिर उससे रिजल्ट्स कंटामिनेट हो सकते हैं। मतलब जैसे मान लो कि आप मुझे बोलो कि मैं आपको ऑब्जर्व कर रहा हूँ, ठीक है, तो फिर मेरा बिहेवियर थोड़ा सा जो है कंटामिनेटेड हो सकता है कि मैं फिर एक पर्टिकुलर सोफिस्टिकेटेड वे में ही बिहेव करूँगी। तो इसलिए एज ए स्ट्रेंजर जो है आपको किसी को ऑब्जर्व करना चाहिए उसके बिहेवियर को। Second is your situational test. तो फर्स्ट हमने बात करी ऑब्जर्वेशन की, okay. Second is your situational tests, okay, situational test. देखो अब इसमें क्या होता है, A variety of situational tests have been devised for the assessment of personality. Most commonly used this kind of situational stress test. Situational stress test में सबसे ज़्यादा सिचुएशनल टेस्ट को कंडक्ट किया जाता है। इसके अंदर क्या होता है कि किसी पर्टिकुलर कंडीशन में या कौन सी कंडीशन किसी पर्सन को स्ट्रेस फील करवा रही है, ओके, तो उसके लिए सिचुएशनल टेस्ट यूज किए जाते हैं। ये जनरली ऐसे होते हैं कि किसी पर्टिकुलर सिचुएशन के अंदर एक पर्सन किस तरह से बिहेव करने वाला है, तो मेनली उसको सिचुएशनल स्ट्रेस टेस्ट में यूज किया जाता है या स्ट्रेस सर्कमस्टांसेस में यूज किया जाता है। Test requires a person to perform a given task with other persons who are instructed to be non-cooperative and interfering. तो इसमें टेस्ट में हम क्या करते हैं, ऐसे लोगों को भी इंक्लूड करते हैं जिनको इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं कि आपको नॉन कोऑपरेटिव रहना है और इंटरफेयरिंग रहना है, जिसकी वजह से हमको उस पर्सन का एक्चुअल बिहेवियर देखने को मिल सके। तो वही पॉइंट्स यहाँ पर आपको इंक्लूड करने की टेस्ट के अंदर जो है एक kind of role playing it involves and the person is instructed to play a role for which he or she is observed. Verbal report obtain की जाएगी यहाँ पर, साथ ही साथ में सिचुएशन को रियलिस्टिक बनाया जाएगा या फिर उसको रियलिस्टिक बनाने के लिए वीडियो प्लेस के थ्रू भी दिखाया जाएगा। Clear? Third one is your behavioural ratings. अच्छा, मैं यहाँ पे नोट क्यों कर रही हूँ बताओ, थोड़ा सोच पा रहे हो, ताकि एट लास्ट ये सारे पॉइंट्स को इंक्लूड करके हम एक फ्लो चार्ट बना पाए, ठीक है। और वही फ्लो चार्ट आपको स्टार्टिंग में बनानी है। बिहेवियरल रेटिंग्स में क्या होता है, पर्सनालिटी असेस करना है अगर आपको एजुकेशनल या इंडस्ट्रियल सेटिंग में, तो फिर बिहेवियरल रेटिंग्स को यूज किया जाता है। यहाँ पे इंडिविजुअल्स को सर्टेन कैटेगरीज में रखा जाएगा और फिर उनके बिहेवियर को असेस किया जाएगा, उनके बिहेवियर की क्वालिटीज को देखा जाएगा और फिर उसके बेसिस पे उनको रेटिंग्स दी जाएंगी।
कैटेगरीज में, अ, डिफरेंट नंबर्स भी हो सकते हैं, डिस्क्रिप्टिव टर्म्स भी हो सकते हैं। और ऐसा देखा गया है कि नंबर्स या general descriptive adjectives rating scales में कंफ्यूजन क्रिएट कर देते हैं, always creates confusion for the rater. तो in order to use ratings effectively the traits should be clearly defined. मतलब कि आप किन किन, अ, पॉइंट्स के ऊपर रेटिंग कर रहे हो ये बिल्कुल क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए, क्योंकि अगर ये चीज़ डिफाइंड नहीं होगी तो बाद में रेटर के लिए कंफ्यूजन क्रिएट्स हो जाती है, ठीक है। तो मेथड ऑफ रेटिंग जो है उसमें कुछ लिमिटेशंस होती हैं, जैसे कि रेटर जो है वो कुछ बायस्ड हो सकते हैं। Uh, for example most of us are greatly influenced by a single favourable या अनफेवरेबल ट्रेट। तो मतलब कुछ कुछ उसके लिमिटेशंस, जैसे हालो इफेक्ट की टेंडेंसी, रेटर्स की टेंडेंसी होती है कि वो इंडिविजुअल्स को या तो मिडिल पे रखेंगे या तो एक्सट्रीम पे रखेंगे। तो थोड़े से दो तीन उसको भी एक्सप्लेन कर दिया कुछ वर्ड्स में। And then nomination, okay, then what, nomination. Nomination जो है वो पीयर असेसमेंट ऑब्टेन करने के लिए मेथड यूज की जाती है। इसको persons who have been in long term interaction and who know each other very well, उनके ऊपर इसको चूज की, मतलब, अ, इस मेथड को यूज किया जाता है। नॉमिनेशन मेथड में हर एक पर्सन को जो है चूज करना होता है, one or more person of the group, जिसके साथ वो वर्क, स्टडी, प्ले या पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। The person may also be asked to specify the reason for his choices. जैसे मान लो एक पूरा ग्रुप है, आ, उसमें से अ, हम चॉइस दे रहे हैं कि आपको इनमें से जिसको भी चूज़ करना है अपनी पढ़ाई करने के लिए या खेलने के लिए, जिस भी चीज़ के लिए आप चूज़ कर लो। अब मान लो मैंने ए पर्सन को चूज़ किया, तो फिर मुझसे रीज़न पूछा जाएगा कि मैंने उसको क्यों चूज़ किया है, उसका क्या रीज़न है। Nominations thus received may be analyzed to understand the personality and behavioral qualities of the person. तो इसके थ्रू हमको ये समझ में आ जाएगा कि इस पर्सन की क्या क्वालिटीज हैं बिहेवियर को लेके, या किस तरीके से ये चीज़ों को, वैल्यूज को कैरी करता है। Okay, so this technique has been found to be highly dependable, although it may also be affected by personal bias. तो ये जो टे-, मतलब टेक्निक है ये हाईली डिपेंडेबल है, लेकिन इसमें भी कुछ पर्सनल बाइस्ड हो सकते हैं। तो these are the four behavioural techniques. Clear? आपको इसका एक फ्लो चार्ट स्टार्टिंग में बनाना है या फिर जस्ट पॉइंट्स आप नोट कर दो और फिर एक एक करके उनको एक्सप्लेन करने लग जाओ। Clear? I hope so. Question number 32 या सेक्शन ई आपको क्लियर है। तो जैसे मैंने आपको कहा कि आपको इंट्रोडक्शन देना है, मेन पार्ट लिखना है, फ्लो चार्ट्स बनाने हैं, हाईलाइट्स करने हैं, साथ ही साथ में आंसर को पॉइंट्स में लिखना है। मतलब ज्यादातर आपको क्वेश्चंस ऐसे ही होंगे जहां पर आंसर आपको पॉइंट्स में लिखना है। अगर वो कहीं कुछ ऐसी चीज पूछ रहे थे कि पैराग्राफ वाइज ही लिखना है तो फिर बात अलग है, अदरवाइज आपको पॉइंट्स में आंसर लिखना है, कंक्लूजन करना है। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं है? अब जितना ज्यादा राइटिंग प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छे से आप जो है इन सभी क्वेश्चंस को आंसर कर पाओगे। Here comes the last section of your paper 6, that is section F. Section F जो आपका है इसमें दो केस स्टडीज हैं, case study 1, case study 2। Case study 1 के बेसिस पे क्वेश्चन नंबर 33 एंड 34 पूछा जाएगा। केस स्टडी 2 के बेसिस पे क्वेश्चन नंबर 35 एंड 36 पूछा जाएगा। आपको इन क्वेश्चंस को आंसर करना है 30 वर्ड्स ईच, और आपको आंसर करने पे कितने मार्क्स मिलेंगे? 2 मार्क्स पर क्वेश्चन। तो टोटल 8 मार्क्स का है आपका पूरा सेक्शन एफ। क्लियर? सबसे इजी बात यह है कि आपको केस स्टडीज दी गई हैं या पैसेज दिए गए हैं, आपको बस पैसेज को रीड करना है और उसी के बेसिस पे आपको क्वेश्चंस को आंसर करना है। Clear? Okay, here comes our case study 1। Psychological notion of intelligence is quite different from the common sensical notion of intelligence. जो साइकोलॉजिकल नोशन है इंटेलिजेंस का वो थोड़ा सा डिफरेंट है common sense notion of intelligence से। If you watch an intelligent person you are likely to see him on him in him और her attributes like mental alertness, ready wit, quickness in learning, ability to understand relationships etcetera etcetera. तो जो लोग इंटेलिजेंट होते हैं उनके अंदर हमको ये क्वालिटीज, ये एट्रीब्यूट्स देखने को मिलते हैं। ऑक्सफोर्ड, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी एक्सप्लेन करती है इंटेलिजेंस को as the power of perceiving, learning, understanding and knowing. Early intelligence theorist जो हैं उन्होंने इन्हीं एट्रीब्यूट्स को यूज किया था इंटेलिजेंस को डिफाइन करने में। क्लियर? समझ में आ गया ना? थोड़ा एक आइडिया आपको लग गया है। Now you have a question, how did Alfred Binet describe intelligence? Explain with his theory. Alfred Binet ने कैसे, बिनेट ने कैसे इंटेलिजेंस को डिफाइन किया था, थोड़ा सा एक्सप्लेन करो। तो हम बताएंगे कि available in different cultural traditions, Binet's theory of intelligence was rather simple as it arose from his interest in differentiating more intelligent from less intelligent individuals. देखो बिनेट क्या करते हैं, सेट ऑफ एबिलिटीज बनाते हैं। मतलब एक तरीके से आप समझ लो उन्होंने ना एक ये स्ट्रक्चर बना दिया है या एक ये सेट ऑफ एबिलिटीज बना दी है। ये इन चीज़ों को, इन एबिलिटीज को अगर आप यूज कर पाते हो प्रॉब्लम सॉल्विंग में, डिसीजन मेकिंग में, लर्निंग एक्सेट्रा, किसी भी चीज़ में, तो आप इंटेलिजेंट हो। और अगर आप इन्हें यूज नहीं कर पाते हो या इनमें से एक दो को यूज कर पाते हो, बाकी को नहीं कर पाते हो, तो आप लेस इंटेलिजेंट हो। तो it is as simple as it is, है ना, कि सबसे सिंपल थ्योरी आपको बस उन्होंने ये एक चीज कही है कि मतलब बिनेट ने ये चीज कही है कि बस हम एक सेट ऑफ एबिलिटीज डिटरमाइन करेंगे और जो भी इन सेट ऑफ एबिलिटीज को यूज कर पाता है ही इज इंटेलिजेंट और ही इज लेस इंटेलिजेंट। तो ज्यादा कंफ्यूजन ही क्रिएट नहीं करना। इसी वजह से इनकी थ्योरी को यूनी फैक्टर या one factor theory of intelligence भी बोला जाता था। अब मैं आपको बार बार एक चीज बोल रही थी कि हमको अपने क्वेश्चन के आंसर में हाईलाइट्स करने हैं। मैं आपको इसी आंसर में करके बताती हूँ कि आपको हाईलाइट्स कैसे करने हैं। देखो हम बिनेट की बात यहाँ पे कर रहे हैं तो हमने बिनेट को हाईलाइट कर दिया, Binet's theory of intelligence. Okay, इसके बाद हमने बताया कि उन्होंने डिफ्रेंशिएट किया था मोर इंटेलिजेंट को लेस इंटेलिजेंट से। उन्होंने सिमिलर सेट ऑफ एबिलिटीज की बात करी थी और इसी के साथ में इसीलिए उनकी थ्योरी को यूनी या one factor theory of intelligence भी कहा जाता है। बस इतना तो कर ही सकते हो, ये तो सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। तो ऐसे आपको अपने आंसर्स को हाईलाइट भी करना है। आई होप सो क्लियर है। Okay, next question, question number 34। What is the most accepted definition of intelligence? सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेड डेफिनेशन कौन सी है इंटेलिजेंस की? देखो वेस्लर ने दी एक डेफिनेशन कि, uh, intelligence he understood in terms of its functionality, that is value for adaptation to environment. He defined it as the global and aggregate capacity of an individual to think rationally, act purposefully and to deal effectively with his or her environment. अगर आप किसी भी सिचुएशन में अपने रेशनल माइंड को यूज कर सकते हो, आप जब भी कोई एक्शन कर रहे हो तो एक पर्पस के साथ में कर रहे हो, और जिस एनवायरनमेंट में आप रहते हो उस एनवायरनमेंट में अगर आप एडेप्ट हो सकते हो, तो मतलब पूरे एक ग्लोबल सिनेरियो में या एग्रीगेट लेवल पे अगर ये कैपेसिटी किसी इंडिविजुअल के अंदर है तो वो कौन है? इंटेलिजेंट है। तो सबसे वाइडली यूज्ड जो इंटेलिजेंस टेस्ट या इंटेलिजेंस को समझने के लिए वेस्लर ने जो चीज़ बताई, that was on the basis of functionality, that is value for adaptation to environment. Clear? लिख पाएंगे इसे भी? आई होप सो समझ में आ रहा है। लास्ट केस और दी केस स्टडी 2, ठीक है। Gordon Allport is considered the pioneer of trait approach. He proposed that individuals possess a number of traits which are dynamic in nature. They determine behavior in such a manner that an individual approaches different situations with different plans. Gordon Allport trait approach के पायनियर हैं। उन्होंने इंडिविजुअल्स को, अ, मतलब उन्होंने प्रपोज किया कि इंडिविजुअल्स के अंदर बहुत सारे ट्रेट्स होते हैं जो अपने नेचर में डायनेमिक होते हैं, और इसी के बेसिस पर जो बिहेवियर है वो मतलब इसी तरीके से वो बिहेव करते हैं, और इसीलिए डिफरेंट इंडिविजुअल्स के अंदर डिफरेंट, अ, हमको बिहेवियर की चीज़ें देखने को मिलती हैं। मतलब कि जो डिट-, ये डिटरमाइन करते हैं बिहेवियर को इस तरीके से कि एक इंडिविजुअल डिफरेंट सिचुएशंस में भी अप्रोच कर पाता है विथ सिमिलर प्लान्स, लेकिन हर एक इंडिविजुअल अपने आप में डिफरेंट होता है क्योंकि सबके अंदर जो ट्रेट्स वो कैरी कर रहे हैं, अ, वो डिफरेंट है, सबका, अ, एनवायरनमेंट जो रहा वो डिफरेंट रहा। तो जो ट्रेट्स हैं वो इंटीग्रेट करती है स्टिमुली के साथ में and responses which otherwise look dissimilar. Allport argued that words people use to describe themselves and others provide a basis for understanding human personality. तो इस तरीके से जब आप किसी के लिए जो भी वर्ड्स यूज करते हो उसको डिस्क्राइब करने के लिए या खुद को डिस्क्राइब करने के लिए, ये एक बेस बना देते हैं ह्यूमन पर्सनालिटी का। यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हो कि वो पर्सन की पर्सनालिटी कैसे तरीके की होगी, क्या आइडियाज क्या थॉट्स वो कैरी करता होगा। क्लियर?
Now you have question, describe Allport's theory of personality. वही पूरा दिया है पैराग्राफ में, वही आपको यहाँ पे बताना है कि गॉर्डन एल्पोर्ट पायनियर हैं ट्रेट अप्रोच के। उन्होंने इंडिविजुअल्स को बताया कि individuals number of traits possess करते हैं जो डायनेमिक होते हैं। गॉर्डन एल्पोर्ट ने जो है आ, ये थोड़ा सा यहाँ पे रिपीट हो गया है, ठीक है। Less pervasive in effect but still quite generalized dispositions are called central traits. तो least generalized characteristics of a person are called secondary traits. वो करके थोड़ा थोड़ा मतलब बताना है। वर्ड लिमिट को एक्सीड नहीं करना, आपको कम से कम वर्ड्स में ही उसको लिखना है, ठीक है। तो ये चीजों को ध्यान रखना है। Last question, any variation in traits would elicit a different response to the same situation, explain. अगर कोई भी वेरिएशन होता है ट्रेट्स में तो इससे डिफरेंट रिस्पॉन्स सेम सिचुएशन के अंदर मिल सकता है। इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करो। देखो, While Allport acknowledged the influence of situations on behavior, he held that the way a person reacts to a given situation depends on his or her traits. Although people sharing the same traits might, might express them in different ways. Allport क्या बोलते हैं कि सिचुएशन का इन्फ्लुएंस होता है, मतलब जो भी सिचुएशन है वो इन्फ्लुएंस करती है बिहेवियर को, और जिस तरह से एक पर्सन किसी सिचुएशन में रिएक्ट करता है वो डिपेंड करता है कि वो क्या-क्या ट्रेट्स अपने अंदर कैरी कर रहा है। वैसे तो हम सभी के अंदर सेम ट्रेट्स होते हैं, बट हमारा उनको एक्सप्रेस करने का तरीका डिफरेंट होता है। Allport considered traits more like intervening variables that occur between the stimulus situation and the response of the person. So this means that any variation in traits would elicit a different response to the same situation. तो इसीलिए different situation में, oh, sorry, same situation में different response देखने को मिलता है। Clear? So that is all about your passage वाले questions. आपको बस क्या एक चीज ध्यान रखनी है, देखो आपको पैसेज रीड करना है और एक आइडिया लगाना है कि क्वेश्चन आ कहाँ से रहा है, कौन से चैप्टर से पूछा जा रहा है, किसकी बात हो रही है। And finally just go on question और आंसर्स को नोट डाउन करो, मतलब रीड करना है पैसेज को और फिर उसके बाद में क्वेश्चंस को आंसर करना है, but 30 words for 2 marks. Clear? अब मुझे बताओ कोई डाउट है यहाँ तक? I hope so नहीं होगा, बट स्टिल कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो। कोई भी चीज़ आपको पूछनी है related to your course, syllabus, पढ़ाई को लेके कोई टेंशन हो रहा है या कोई भी चीज़ है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। हम मिलेंगे इसी के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, जहां पर और भी पेपर्स को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप खुद भी जो है इन पेपर्स को सॉल्व करते रहो। बार बार एक ही चीज़ मैं आपको बोलती हूँ कि आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आपके आंसर राइटिंग में उतना ही इंप्रूवमेंट होगा, उतने ही अच्छे से आप अपने आंसर्स को लिख पाओगे। और जब आंसर्स को अच्छे से लिखोगे तो मार्क्स भी बहुत अच्छे अच्छे मिलेंगे, ठीक है। तो प्रैक्टिस करते रहो और कोई डाउट है तो मुझसे पूछो। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। बने रहो Magnet Brains के साथ में। और जाते जाते ये भी जान लो कि Magnet Brains की वेबसाइट को कैसे एक्सेस करना है। अब तक आप डेली लेक्चर्स Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर देखते थे, वहां पर आपको मिलेंगे। साथ ही साथ में Magnet Brains की ऐप है, उसे भी आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा जो Magnet Brains की वेबसाइट है that is W W W dot magnet brains dot com, यहाँ पर आपको सारी क्लासेस, सारे कोर्सेज, सारे सब्जेक्ट्स, सारा मटेरियल मिलेगा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट।
High quality content with best teachers, सारे टॉप कोर्सेज और हमारे टॉपर्स भी, बिल्कुल सही सुना आपने, आपको यहाँ हमारे टॉपर्स भी मिलेंगे। तो आप जो है इसको एक्सेस कर सकते हो बहुत ही इजीली। जस्ट गूगल पे एंटर करो, सारी क्लासेस सारे कोर्सेज आ जाएंगे। कोर्स क्लास क्लिक करो, सब्जेक्ट्स आ जाएंगे, सब्जेक्ट पे क्लिक करो, then you will get all the chapters, chapter पे क्लिक करोगे सारे सब टॉपिक्स भी आ जाएंगे। तो जो भी क्लास सब्जेक्ट जो भी पढ़ना है, just click on watch now and video open. So बहुत ही ईजिली आप इसको एक्सेस कर सकते हो। आप, आपको इसमें और भी ढेर सारी चीज़ें मिलेंगी, तो आप स्क्रॉल डाउन कर सकते हो। It's amazing platform. साथ ही साथ में जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि Magnet Brains किंडरगार्टन से लेकर class 12th तक के Magnet Brains books and e books भी लेकर आया है, जो कि हाई क्वालिटी कंटेंट रखते हैं। और साथ ही साथ में कुछ कैटेगरीज में डिवाइडेड हैं, जैसे sample question papers, MCQ books, theory books and many more. तो अगर आपको भी ये बुक्स चाहिए हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में फॉर्म फिल कर दीजिए और हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेगी। इसी के साथ में मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains को आप टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर सभी पर एक्सेस कर सकते हो, इवन फेसबुक पर भी। So that's not a big problem, मतलब बहुत ईजिली आप सारी चीज़ों को एक्सेस कर सकते हो, कोई दिक्कत परेशानी भी नहीं होगी। तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी Magnet Brains के बारे में बताओ ताकि वो भी इस 100% फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन का फायदा ले सकें। So all the very best for your exams. हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। For more updates stay tuned with Magnet Brains. और हाँ, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करते हुए जाना। Thank you very much.